सभी को नमस्कार, प्रणाम, स्वागत है आपका संकल्प कोचिंग Sri Ganganagar के यूट्यूब चैनल पे। जनवरी फरवरी 2023 का करंट अफेयर हम कर चुके हैं। आज हम करने जा रहे हैं मार्च 2023 कंप्लीट मार्च महीने का अगर हम देखें तो करंट अफेयर आज वन लाइनर के रूप में करेंगे। आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्लास है, तो जो पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो करते हैं शुरुआत। आज का पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन अगर हम देखें तो नाम दिया हुआ है राजफेड द्वारा। राजफेड द्वारा आधुनिक संसाधनों से युक्त 100 मीट्रिक टन का पशु आहार प्लांट कहां स्थापित किया जाएगा? तो राजस्थान के जयपुर जिले के अंदर। किस जिले में? जयपुर जिले के अंदर अगर हम देखें तो पशु आहार प्लांट जो है वो स्थापित किए जाने की घोषणा की गई और किसके द्वारा? राजफेड द्वारा। किसके द्वारा? राजफेड के द्वारा। फिर आता है राजीविका। राजीविका द्वारा 3 दिवसीय रंग नहीं अपनेपन का एहसास, रंग नहीं अपनेपन का एहसास नामक प्रदर्शनी जो है इसका आयोजन किया गया और ये प्रदर्शनी कहाँ लगाई गई? तो ये लगाई गई थी शासन सचिवालय में, यानी कि जयपुर स्थित शासन सचिवालय में लगाई गई। तो जयपुर स्थित शासन सचिवालय के अंदर जो है वो इसका आयोजन किया गया, इसका आयोजन किया गया था। रंग नहीं अपनेपन का एहसास। फिर आता है क्वेश्चन, राज्य सरकार प्रदेश में मंदिरों की भूमि की चार दीवारी कर उन्हें संरक्षित एवं विकसित करने के लिए देवस्थान विभाग कौन सी योजना बना रहा है? तो राजस्थान के देवस्थान विभाग के द्वारा मंदिरों की भूमि की चार दीवारी कर संरक्षित और विकसित करने के लिए एक योजना जिसका नाम आता है नंदन कानन योजना। क्या नाम आता है? नंदन कानन योजना। तो नंदन कानन योजना जो है वो किस से संबंधित है, किस विभाग से है? देवस्थान विभाग से। किसके लिए? मंदिरों की भूमि की चार दीवारी करके उन्हें संरक्षित व विकसित करने के लिए बनाई या शुरू की गई है। फिर आता है इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे सुरक्षा बल द्वारा 18वीं विश्व सुरक्षा कॉन्फ्रेंस कांग्रेस का आयोजन अगर पूछे कहाँ किया गया, तो हमारे राजस्थान की राजधानी यानी कि जयपुर जिले के अंदर 18वीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस का आयोजन किया गया था। तो अब हम करने जा रहे हैं या कर रहे हैं कौन सा? मार्च 2023 का करंट अफेयर। तो जितनी भी घटनाएं हैं वो मार्च से संबंधित है। 1 से 31 मार्च 2023 तक सड़क दुर्घटनाओं को रोकने के लिए सेव ए लाइफ नामक अभियान जो है वो किस जिले में चलाया गया? सेव ए लाइफ नामक जो अभियान है वो हमारे राजस्थान के उदयपुर जिले में चलाया गया था। किस जिले में? उदयपुर जिले में चलाया गया था। कब से कब चलाया गया था? 1 से 31 मार्च चलाया गया था। किसके लिए चलाया गया था? सड़क दुर्घटनाओं को रोकने के लिए। तो सेव ए लाइफ अभियान किससे संबंधित है? सड़क दुर्घटना को रोकने के लिए। किस जिले में चलाया गया? उदयपुर जिले में चलाया गया। फिर आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य वीर तेजाजी कल्याण बोर्ड का गठन किस विभाग द्वारा किया गया? राजस्थान के अंदर सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग। किस विभाग के द्वारा? राजस्थान के अंदर सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग और सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के द्वारा अगर हम देखें तो एक बोर्ड का गठन किया गया और वो बोर्ड अगर पूछे कौन सा है तो वीर तेजाजी कल्याण बोर्ड। तो वीर तेजाजी कल्याण बोर्ड का गठन जो है वो सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के द्वारा आयोजन किया गया। फिर आता है राजस्थान राज्य वीर तेजाजी कल्याण बोर्ड का गठन किया गया, इसमें कितने सदस्य होंगे, क्या पूछा गया है, सदस्य पूछा गया है। तो इसमें अगर हम देखें तो नौ सदस्य होंगे। कितने सदस्य है? नौ सदस्य जो है वो वीर तेजाजी कल्याण बोर्ड में होंगे। फिर आता है किस कैंसर चिकित्सक को चिकित्सा के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए जयपुर रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया? जयपुर रत्न अवार्ड से अगर हम देखें तो एक डॉक्टर जिनकी अगर हम बात करें तो नाम आता है उनका डॉक्टर रोहित जी। डॉक्टर रोहित जी की अगर हम बात करें तो इनको जो है वो जयपुर रत्न अवार्ड जो है वो दिया गया या इन्हें सम्मानित किया गया। फिर आता है 25 से 27 सितंबर 2023। हम करण जी के कब का कर रहे हैं? मार्च 2023 का चल रहा है, लेकिन ये क्वेश्चन पूछा गया है 25 से 27 सितंबर तक मिलेट्स महोत्सव का आयोजन अगर पूछे कि राजस्थान में कहाँ किया जाएगा तो राजस्थान के जयपुर जिले के अंदर। कहाँ? जयपुर जिले के अंदर, यानी कि जयपुर में मिलेट्स महोत्सव का जो आयोजन है वो किया जाएगा। फिर आता है सिविल लेखा दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष एक मार्च को सिविल लेखा दिवस जो है वो मनाया जाता है। तो सिविल लेखा दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष एक मार्च को मनाया जाता है। फिर आता है एक से सात मार्च 2023 तक जन औषधि सप्ताह का आयोजन किया गया, इसकी थीम क्या रखी गई? तो क्वेश्चन पहला यहां से बना कि जन औषधि सप्ताह का आयोजन कब किया गया? एक से सात मार्च, एक से सात मार्च 2023 किस सप्ताह का आयोजन किया गया? जन औषधि सप्ताह का आयोजन किया गया। अगर हम पूछे कि इसकी थीम क्या रखी गई थी तो सही वित्तीय बर्ताव क्या है? सही वित्तीय बर्ताव करे, बर्ताव करे आपका बचाव, आपका बचाव। और इसी थीम के साथ जो है वो जन औषधि सप्ताह का आयोजन राजस्थान के अंदर यानी कि किया गया। फिर अगर हम देखें हरियाणा में हिंसा का शिकार होकर जान गंवाने वाले भरतपुर के दो पीड़ित परिवारों को किस योजना के तहत अंतरिम सहायता के रूप में एक लाख पच्चीस हजार रुपए प्रति परिवार उपलब्ध करवाए गए? यानी कि राजस्थान के अंदर अगर हम देखें कॉलेज लेक्चरर फर्स्ट ग्रेड या कृषि अधिकारी की अगर हम बात करें या रीट पात्रता परीक्षा मेंस की अगर हम बात करें तो उसमें अलग से एक टॉपिक दिया जाता है योजनाओं का। आरएस की भी बात करें तो भी आरएस के अंदर सबसे अच्छा इंपॉर्टेंट पार्ट बनता है योजना, जो पिछली बार अगर हम देखें आरएस में बीस क्वेश्चन आए थे।
ठीक है, तो अभी आरएस की वैकेंसी आने वाली है और नया बैच भी स्टार्ट होने वाला है। ठीक है, तो पीड़ित प्रतिकर योजना, कौन सी योजना? पीड़ित प्रतिकर योजना। और पीड़ित प्रतिकर योजना के तहत प्रति परिवार जो है वो 1.25 लाख रुपए जो है वो एक परिवार को दिए गए। राज्य के किस जिले में artificial intelligence of things innovation hub की स्थापना की जाएगी? तो राजस्थान के अंदर artificial intelligence of things innovation hub की अगर पूछे स्थापना कहाँ की जाएगी, तो ये राजस्थान के जोधपुर जिले में की जाएगी। कहाँ की जाएगी? राजस्थान के जोधपुर जिले में की जाने की संभावना, यानी कि ये प्रस्तावित। राज्य के किस स्थान पर, अब ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, कौन सा क्वेश्चन क्या पूछा गया, राज्य में किस स्थान पर भारतीय बाजरा अनुसंधान संस्थान हैदराबाद के क्षेत्रीय बाजरा अनुसंधान स्टेशन की स्थापना कहाँ होगी? अगर यही क्वेश्चन पूछा जाता कि भारतीय बाजरा अनुसंधान संस्थान हैदराबाद द्वारा, ठीक है ना, तो हैदराबाद की अगर हम बात करें, भारतीय मिलेट्स हैदराबाद द्वारा स्थापित, हैदराबाद द्वारा स्थापित बाजरे का अनुसंधान केंद्र, बाजरे का अनुसंधान केंद्र अगर पूछा जाता तब तो हमारा राइट आंसर रहता मंडोर। और मंडोर कहाँ है? जोधपुर के अंदर है। यानी कि बाजरे का अनुसंधान केंद्र कहाँ है? बाड़मेर में। सेंटर ऑफ एक्सीलेंस फॉर बाजरा कहाँ है? जोधपुर में। लेकिन क्वेश्चन पूछे हैदराबाद द्वारा स्थापित बाजरे का अनुसंधान केंद्र कहाँ है? मंडोर जोधपुर में। लेकिन इसमें क्या पूछा गया है? बाजरा अनुसंधान स्टेशन। तो बाजरा अनुसंधान स्टेशन की स्थापना जो है वो गुड्डा मालानी में की जाएगी। और गुड्डा मालानी अगर देखें तो राजस्थान के किस जिले में है? बाड़मेर जिले के अंदर है। इसलिए मैंने क्वेश्चन को क्या लगाया है? स्टार, यानी कि इंपॉर्टेंट लगाया है। फिर आगे आता है, राज्य सरकार की ओर से संचालित की जा रही जन कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी आमजन तक पहुंचाने के लिए आर्थिक एवं सांख्यिकी विभाग की ओर से राजीव गांधी युवा मित्र कार्यक्रम के तहत ट्विटर स्पेस पर कौन सा कार्यक्रम चलाया जा रहा है? ट्विटर स्पेस पर चलाया जा रहा है काम री बाता चौपाल पर। क्या है? काम री बाता चौपाल पर ये जो कार्यक्रम है ये चलाया जा रहा है। किसके तहत? राजीव गांधी युवा मित्र कार्यक्रम में के तहत। किसके द्वारा है ये भी ध्यान रखना। फिर आता है जीने की जिद। जीने की जिद पुस्तक के लेखक कौन है? जीने की जिद नामक पुस्तक के लेखक हैं डॉक्टर रमेश अग्रवाल। रमेश अग्रवाल। तो डॉक्टर रमेश अग्रवाल जी के द्वारा लिखी गई पुस्तक, पुस्तक का नाम है जीने की जिद। फिर आता है आपका मोस्ट इंपोर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राज्य का पहला वाहन स्क्रैपिंग सेंटर किस जिले में खोला गया है? राज्य का पहला वाहन स्क्रैपिंग सेंटर जो है वो कहाँ खोला गया है? जयपुर जिले में खोला गया है। तो जहां राज्य का पहला शब्द आए समझ लेना कि वो मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्योंकि वो स्टैटिक जीके के रूप में भी क्या क्वेश्चन है बनता है।
फिर देखें तो आपका क्वेश्चन आया है, दो मार्च को जयपुर स्थित किस विश्वविद्यालय के प्रथम दीक्षांत समारोह का आयोजन किया गया? अगर हमसे पूछे कि राजस्थान में हरिदेव जोशी पत्रकारिता, हरिदेव जोशी पत्रकारिता एवं जनसंचार विश्वविद्यालय जो है वो कहाँ स्थित है, कहाँ स्थित है, तो ध्यान रख लेना कि ये कहाँ है, जयपुर में। और जयपुर स्थित हरिदेव जोशी पत्रकारिता एवं जनसंचार विश्वविद्यालय का कौन सा दीक्षांत समारोह है? प्रथम दीक्षांत समारोह का आयोजन किया गया था 2 मार्च 2023 को। फिर आता है मेहरानगढ़ विकास ट्रस्ट की ओर से वर्ष 2023 हेतु प्रतिष्ठित दसवां उस्ताद गुलाब खां अचीवमेंट अवार्ड किसे प्रदान किया गया? तो दसवां उस्ताद गुलाब खां अचीवमेंट अवार्ड जो है वो दिया गया था हंसराज हंस को, हंसराज हंस को प्रदान किया गया। मुख्यमंत्री सार्वजनिक सेवा उत्कृष्टता पुरस्कार किसने लॉन्च किया? हमारे राजस्थान की अगर हम देखें करंट जीके की अगर हम बात करें वर्णन रूप में उस समय की बात चल रही है जब यानी कि मार्च 2023, तो मार्च के ये जितने भी अधिकारी होंगे जो भी होंगे, ठीक है ना, तो वर्तमान में हो सकता है कि कोई बदलाव आ जाए, लेकिन एग्जाम की दृष्टि से वो आपको समय भी देगा। तो मुख्य सचिव श्रीमती उषा शर्मा, मुख्य सचिव श्रीमती उषा शर्मा, उषा शर्मा जी के द्वारा जो है ये पुरस्कार लॉन्च किया गया। फिर आता है आपका अक्षय ऊर्जा। ऊर्जा में टॉपिक टॉपिक की अगर हम बात करें, अक्षय ऊर्जा में राजस्थान देश में प्रथम स्थान पर है, सौर ऊर्जा में भी राजस्थान देश में प्रथम स्थान पर है। तो अक्षय ऊर्जा में उत्कृष्ट प्रदर्शन के कारण देश के किस राज्य को वर्ष 2022 में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार दिया गया? तो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार जो है वो किसे दिया गया? हमारे राजस्थान को दिया गया। फिर आता है सोलर रूफटॉप संयंत्रों की स्थापना में राजस्थान देश में कौन से नंबर पर है? एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, फिर भी अगर हम देखें तो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है सोलर रूफटॉप संयंत्रों की स्थापना, और स्थापना में राजस्थान का जो है वो देश में दूसरा स्थान है। कौन सा है? दूसरा स्थान है। फिर आता है देश में उपलब्ध अक्षय ऊर्जा में राजस्थान का हिस्सा कितने प्रतिशत है? देश के अक्षय ऊर्जा में राजस्थान का हिस्सा जो है वो कितना है? 18 प्रतिशत हिस्सा है। कितना है? 18 प्रतिशत हिस्सा है। फिर देखिए क्वेश्चन आया है, प्रदेश में राजकीय सेवाओं में दिव्यांगजनों को कितने प्रतिशत आरक्षण दिया जा रहा है? तो राजस्थान के अंदर राजकीय सेवाओं में अगर हमसे पूछे कि दिव्यांगजनों को जो आरक्षण दिया गया है, दिया जा रहा है, वो कितने परसेंट है? तो चार परसेंट है। कितना है? चार प्रतिशत। तो चार प्रतिशत आरक्षण जो है वो दिया गया किनको? दिव्यांगजनों को।
फिर है राजस्थान में बाईस हजार करोड़ रुपए स्वास्थ्य क्षेत्र में खर्च किए जा रहे हैं, जो बजट का कितना प्रतिशत है। बजट की अगर हम बात करें तो सात पॉइंट चार प्रतिशत है। किसमें? स्वास्थ्य क्षेत्र में। और ध्यान रख लेना, राजस्थान का जो राज्य बजट दो हजार तेईस चौबीस और ये आया था दस फरवरी दो हजार तेईस को। तो राजस्थान के राज्य बजट और आर्थिक समीक्षा, इन दोनों की अगर हम बात करें तो ये दोनों जो हैं वो आपको अलग से करवाए जाएंगे, यानी कि वन लाइनर के रूप में हमें राजस्थान का बजट पढ़ेंगे और क्या पढ़ेंगे, आर्थिक समीक्षा, वो अलग रूप से करवाया जाएगा। फिर आता है राज्य सरकार द्वारा कोरोना के समय, कोरोना से ड्यूटी के दौरान जान गंवाने वाले सभी मेडिकल और नॉन मेडिकल कार्मिकों के लिए कितने रुपए की सहायता दी गई? तो राज्य सरकार के द्वारा ये जो सहायता दी गई थी वो 50 लाख रुपए की दी गई। कितनी? 50 लाख रुपए। कोरोना से ड्यूटी के दौरान जान गंवाने वाले जितने भी मेडिकल और नॉन मेडिकल जो कार्मिक थे उनको सहायता राशि जो वो राज्य सरकार के द्वारा कितनी गई? 50 लाख रुपए। फिर आती है राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी ने राजस्थान में जल महिला की भूमिका निभा रही किस स्वयंसेवी को जल योद्धा श्रेणी में सम्मानित किया गया? अब इंपॉर्टेंट और अच्छा क्वेश्चन बनता है, जल योद्धा श्रेणी में राजस्थान की एक महिला जिसकी अगर हम बात करें नाम आता है श्रीमती गायत्री देवी यादव। क्या नाम आता है? श्रीमती गायत्री देवी यादव। और गायत्री देवी यादव जी को किसने सम्मानित किया? हमारे देश की राष्ट्रपति राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा संव्यय अगर हम देखें सेवी को जल योद्धा श्रेणी में। फिर आता है लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला और केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्री नारायण राणे ने राज्य के किस जिले में एमएसएमई औद्योगिक प्रदर्शनी और मेले का उद्घाटन किया? तो हमारे राजस्थान के कोटा जिले के अंदर। किस जिले में? कोटा जिले में लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष ओम जी बिरला कोटा बूंदी से सांसद है। राजस्थान मूल से बनने वाले अगर पूछे प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन है तो कौन है? ओम जी बिरला। और राजस्थान से बनने वाले प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन है? बलराम जाखड़। तो राजस्थान से बनने वाला प्रथम लोकसभा अध्यक्ष बलराम जाखड़, राजस्थान मूल से बनने वाला प्रथम लोकसभा अध्यक्ष है ओम जी बिरला। मूल का मतलब होता है जिसका जन्म राजस्थान में हुआ हो, इसका मतलब बलराम जाखड़ जी का जन्म राजस्थान में नहीं बल्कि पंजाब में हुआ था। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन आया है आपका, राज्य के किस विभाग ने नशा मुक्त भारत अभियान के प्रसार के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? तो हमारे राजस्थान के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग ने, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग, और इस विभाग की अगर हम बात करें तो इसने नशा मुक्त भारत अभियान के प्रसार के लिए एक समझौता ज्ञापन पर क्या किया? हस्ताक्षर किया है।
फिर आता है माउंट आबू स्थित, हमने इसकी चर्चा कल भी की थी, ठीक है ना। कल का मतलब है फरवरी 2023 के वन लाइनर क्वेश्चन में। माउंट आबू स्थित ब्रह्मा कुमारी व किस विभाग के मध्य हुए समझौता ज्ञापन का उद्देश्य है युवाओं, महिलाओं, छात्रों के बीच नशा मुक्त भारत अभियान के संदेश का प्रसार करना है। तो राजस्थान के अंदर माउंट आबू स्थित है और किस विभाग, विभाग की अभी हमने बात की थी, कौन सा? सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग। तो सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग, और इस विभाग की अगर हम बात करें तो इस विभाग ने ये जारी किया है। फिर आता है R R E C L, R R C L Rajasthan राज्य विद्युत निगम लिमिटेड तथा इकोनॉमिक टाइम्स के संयुक्त तत्वाधान में रिन्यूएबल एनर्जी कॉन्क्लेव का आयोजन कहाँ हुआ? तो हमारे राजस्थान के अंदर जयपुर जिले में इसका आयोजन किया गया था। किस जिले में आयोजन किया गया था? राजस्थान के जयपुर जिले के अंदर इसका आयोजन किया गया। फिर आता है क्वेश्चन, मंदिरों की भूमि की चार दीवारी व उन्हें सुरक्षित व विकास करने के लिए देवस्थान विभाग कौन सी योजना बना रहा है? पहले हमने इसकी चर्चा की थी, फिर दोबारा अगर हम देखें तो इसमें याद रखना नंदन कानन योजना। कौन सी है? नंदन कानन योजना। और नंदन कानन योजना जो है वो मंदिरों की चार दीवारी और उन्हें सुरक्षित करने के लिए देवस्थान विभाग के द्वारा इसका क्या किया गया? शुभारंभ किया गया। फिर आता है किस योजना के तहत पीपल, आंवले, कल्प वृक्ष आदि के पौधे लगाकर मंदिरों की भूमि को विकसित व संरक्षित किया जाएगा। तो अभी हमने बात की थी नंदन कानन योजना की, जो मंदिरों की चार दीवारी और उनकी अगर हम बात करें संरक्षण की, तो वही योजना है जिसने अगर हम देखें तो नाम आता है आपका नंदन कानन योजना, जो मंदिरों की भूमि को विकसित व संरक्षित किया जाएगा, लेकिन उसके तहत पीपल, आंवले और कल्प वृक्ष आदि की भी बातें आती है। फिर आता है हाल ही में चर्चा में रहे जीवाणु जनित ग्लेडर्स रोग कौन से जानवर में फैला। हाल ही के अंदर एक तो अगर हम देखें पशुओं में, गायों में एक बीमारी, ठीक है ना, लंपी वायरस, और उसी तरीके से अगर हम देखें तो ग्लेडर्स रोग का जो है वो हमारे राजस्थान में घोड़ों में फैला था। किसमें? घोड़ों में फैला था। तो राजस्थान के अंदर अगर हम बात करें तो घोड़ों में ग्लेडर्स रोग जो है वो फैला था। जयपुर के सिटी पार्क में किस तकनीक के माध्यम से ऑक्सीजन पॉकेट्स बनाए जा रहे हैं? अब ध्यान दे लेना, एक तकनीक है, उस तकनीक की इंपॉर्टेंट तकनीक है ये मियावाकी तकनीक। कौन सी? मियावाकी तकनीक। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा लेना और अच्छा क्वेश्चन बनता है आपका।
मियावाकी तकनीक। फिर क्वेश्चन आता है आपका, अनजाने शिक्षित पुस्तक के लेखक कौन है? अनजाने शिक्षित नामक पुस्तक के लेखक की अगर हम बात करें तो वीना चौहान है। वीना चौहान, वीना चौहान जो है वो किस पुस्तक के लेखक है? अनजाने शिक्षित। फिर एक दिवस आता है, अगर पूछे कि प्रतिवर्ष तीन मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तीन मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो तीन मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस मनाया जाता है। तो वन्य जीव दिवस अगर पूछे कब मनाया जाता है, तो वन्य जीव दिवस जो है वो मनाया जाता है प्रतिवर्ष तीन मार्च। फिर आता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की रैंकिंग में राज्य के किस थाने को देश में दसवीं रैंक मिली है? हमारे राजस्थान के अंदर Sri Ganganagar जिला और Sri Ganganagar जिले की बात करें तो आता है हिंदूमल कोट। कौन सा? हिंदूमल कोट। और हिंदूमल कोट जो है वो Sri Ganganagar जिले के अंदर, और इसको अगर हम देखें तो देश की मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की रैंकिंग में दसवीं रैंक मिली है। राज्य सरकार द्वारा सामूहिक विवाह अनुदान योजना के तहत दी जाने वाली अनुदान राशि कितनी है? पूर्व में अगर हम देखें तो पूर्व में दी जाने वाली या मिलने वाली राशि जो है वो अठारह हजार रुपए थी। अब वर्तमान में अगर हम देखें तो मिलने वाली या दी जाने वाली जो राशि है इसके दायरे को बढ़ा दिया गया और ये राशि जो है वो कितनी कर दी गई है? पच्चीस हजार रुपए, जिसमें से इक्कीस हजार रुपए तो मिलेंगे बालिका को यानी कि वधु पक्ष को, और चार हजार रुपए मिलेंगे संस्था को, चार हजार रुपए मिलेंगे संस्था को। फिर आता है चार मार्च 2023 को मनाए गए राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस की थीम क्या रखी गई? तो राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? चार मार्च को मनाया जाता है। और चार मार्च की अगर हम बात करें तो इसकी थीम जो है वो रखी गई थी हमारा उद्देश्य शून्य नुकसान, हमारा उद्देश्य शून्य नुकसान जो है वो राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस की जो है वो क्या रखी गई थी? थीम रखी गई थी। फिर आता है गोरा बादल स्टेडियम। गोरा बादल स्टेडियम अगर पूछे राजस्थान के किस जिले में है तो चित्तौड़गढ़ जिले में। किस जिले में? चित्तौड़गढ़ जिले में। तो राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले में है गोरा बादल स्टेडियम। तो गोरा बादल स्टेडियम देखें तो किस जिले में है? चित्तौड़गढ़ जिले के अंदर है। फिर आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भारतीय थल सेना द्वारा जम्मू में अड़सठ आर्म्ड रेजिमेंट के मुख्य द्वार पर रामपुरा, जिसे रामपुरा उर्फ रामसरा के नाम से जाना जाता है, रामपुरा उर्फ रामसरा यानी मसीता वाली हेड से आगे हनुमानगढ़ के किस शहीद मेजर की प्रतिमा लगाई गई? तो शहीद की अगर हम बात करें तो मेजर विकास भंभ, मेजर विकास भांबू जी की जो है वो प्रतिमा लगाई गई। फिर आता है राजस्थान की प्रथम एमसीएच डिग्री प्राप्त प्लास्टिक सर्जन कौन है? राजस्थान की प्रथम, जहां प्रथम शब्द आ जाए समझ लेना कि आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो डॉक्टर मालती गुप्ता। मालती गुप्ता जो है वो एमसीएच डिग्री प्राप्त प्लास्टिक सर्जन जो है वो पहली है। फिर आता है जयपुर की चर्चित खिलाड़ी दिव्य कीर्ति सिंह का संबंध किस खेल से है जिससे ड्रेसाज डिसिप्लिन में एशिया की नंबर वन है चुना गया? पहली बात किस जिले की है? जयपुर की। खिलाड़ी का नाम क्या है? दिव्य कीर्ति। इसका संबंध अगर हम देखें तो किससे है? घुड़सवारी से। किससे है? घुड़सवारी से। तो क्वेश्चन आया दिव्य कीर्ति सिंह का संबंध किस खेल से है? घुड़सवारी से है। घुड़सवारी खिलाड़ी दिव्य कीर्ति सिंह का संबंध राजस्थान के जिले से है तो जयपुर जिले से। खेल पूछे या जिला पूछे। फिर आता है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस पर इंस्पायर अवार्ड मानक योजना के अंतर्गत आवेदन के लिए राजस्थान ने कौन सा स्थान प्राप्त किया? तो राजस्थान ने प्रथम स्थान हासिल किया, प्रथम स्थान हासिल किया था। फिर आता है टाटा मोटर्स ने राजस्थान के किस जिले में पहली रजिस्टर्ड व्हीकल स्क्रैपिंग फैसिलिटी शुरू की है? तो टाटा मोटर्स ने राजस्थान के किस जिले में पहली रजिस्टर्ड व्हीकल स्क्रैपिंग फैसिलिटी की शुरुआत की गई है? तो ध्यान रखना टाटा मोटर्स ने। पहली बात किस मोटर्स ने? टाटा मोटर्स ने जिले की पहली रजिस्टर्ड व्हीकल स्क्रैपिंग फैसिलिटी की अगर हम बात करें तो जयपुर जिले में। किस जिले में? जयपुर जिले के अंदर शुरू की गई। फिर आता है मार्च 2023 में राजस्थान रैंकिंग मास्टर्स बैडमिंटन प्रतियोगिता का आयोजन है कहाँ हुआ? तो मार्च 2023 की अगर हम बात करें तो राजस्थान के कोटा जिले के अंदर राजस्थान रैंकिंग मास्टर्स बैडमिंटन प्रतियोगिता का आयोजन हुआ। फिर अगर हम देखें आगे क्वेश्चन आता है प्रदेश में पांच नए महिला बंदी सुधार गृह खोलकर राजस्थान देश में कौन से स्थान पर आ गया है? कितने खोले गए? पांच नए महिला बंदी सुधार गृह, और ये खोलकर राजस्थान देश में कौन से नंबर पर आ गया? शीर्ष स्थान पर, प्रथम स्थान पर या एक नंबर पर आ गया। फिर आता है राजस्थान सूक्ष्म सिंचाई मिशन। सूक्ष्म सिंचाई मिशन, सूक्ष्म सिंचाई मिशन के तहत राजस्थान ड्रिप एवं स्प्रिंकलर संयंत्रों की स्थापना में देश में कौन से स्थान पर है? तो ध्यान रख लेना पहले स्थान पर, और ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है राजस्थान सूक्ष्म सिंचाई मिशन यानी कि टपक सिंचाई, टपक सिंचाई या बूंद बूंद सिंचाई या बूंद बूंद सिंचाई।
फिर आता है राजस्थान सोलर पंप संयंत्र स्थापित करने में देश में कौन से स्थान पर है? यह भी आपका क्या क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट बनता है और ध्यान रख लेना। और ध्यान देने वाली बात यह है कि इसकी अगर हम बात करें तो सोलर पंप संयंत्र स्थापित करने में राजस्थान जो है वो प्रथम स्थान पर है। कौन से स्थान पर है? प्रथम स्थान पर है। तो सोलर पंप संयंत्र स्थापित करने में राजस्थान देश में प्रथम या शीर्ष स्थान पर। फिर आता है जोधपुर स्थित थल सेना की कोणार्क कोर डेजर्स अरेनर्स यानी कोर ऑफ सिग्नल्स की पहली महिला कमांडिंग ऑफिसर पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो जोधपुर के अंदर स्थित जो थल सेना की कोणार्क कोर है उसके अंदर अगर हम देखें तो नाम आएगा आपका कर्नल मधु राणा। क्या नाम आएगा? कर्नल मधु राणा। मधु राणा को क्या किया गया है? इस पर नियुक्त किया गया है। फिर है राज्य के किस जिले में प्रेस प्रीमियर लीग 2023 का आयोजन किया गया? राजस्थान के अंदर जयपुर जिले में। किस जिले में? जयपुर जिले के अंदर प्रेस प्रीमियस प्रेस प्रीमियम लीग 2023 का आयोजन किया गया। अब हम बात करते हैं सामाजिक सुरक्षा पेंशन की। और सामाजिक सुरक्षा पेंशन में कितने प्रतिशत राशि राज्य सरकार द्वारा वहन की जा रही है? सामाजिक सुरक्षा पेंशन न्यूनतम जो है वो कितनी कर दी गई है? एक हजार रुपए कर दी गई है, ठीक है ना। और अगर हम देखें वैसे अलग अलग योजना का दायरा अलग अलग है, तो इसके तहत अगर हम देखें तो नब्बे प्रतिशत राशि जो है वो कौन वहन कर रही है? राज्य सरकार वहन कर रही है। फिर आता है चौदह से सोलह जुलाई 2023 तक डोमेस्टिक ट्रेवल मार्ट के तीसरे संस्करण का आयोजन कहां किया जाएगा? किया जाएगा यानी कि अभी भी किया जाएगा। कब होगा आयोजन? जुलाई 2023। तो जुलाई 2023 में डोमेस्टिक ट्रेवल मार्ट के तीसरे संस्करण का आयोजन जो है वो जयपुर जिले में किया जाएगा। फिर है उदयपुर स्थित भारतीय लोक कला मंडल ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? बहत्तरवां स्थापना दिवस। तो भारतीय लोक कला मंडल जो है वो कहां स्थापित है? उदयपुर में। और हाल ही में मार्च 2023 में अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया था? बहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया था। फिर आता है तीन मार्च को कोटा से अहमदाबाद के लिए शुरू की गई नई ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर किसने रवाना किया? तो तीन मार्च को कोटा से अहमदाबाद, अहमदाबाद यानी गुजरात के लिए शुरू की गई एक नई ट्रेन जिसको हरी झंडी दिखाई थी हमारे राजस्थान के कोटा बूंदी के सांसद या वर्तमान में लोकसभा स्पीकर या अध्यक्ष लोकसभा स्पीकर या अध्यक्ष। और लोकसभा स्पीकर या अध्यक्ष जो है वो कौन है? ओम जी बिरला या ओम बिरला। राज्य के किस जिले में किसानों को नहरी पानी के बंटवारे हेतु सिंचाई मित्र अभियान की शुरुआत की गई? सिंचाई मित्र अभियान की जो शुरुआत है वो हमारे राजस्थान के गंगानगर जिले में की गई। तो किसानों को नहरी पानी के बंटवारे हेतु सिंचाई मित्र की जब बात आएगी तो जिला यानी कि आंसर हमारा क्या आएगा? Sri Ganganagar आएगा। फिर है राजस्थान के चूरू स्थित सरदार शहर को अपना घर बताने वाले किस फिल्म अभिनेता का छियासठ वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो हमारे राजस्थान के अंदर अगर हम देखें तो सतीश कौशिक जी, जिनका मार्च 2023 में क्या हो गया, निधन हो गया। तो चूरू स्थित सरदार शहर को अपना क्या बताते थे? दूसरा घर बताते थे। यानी सतीश कौशिक का संबंध राजस्थान के किस जिले से या किस क्षेत्र से है? सरदार शहर चूरू से है। 7 मार्च 2023 को मनाए गए जन औषधि दिवस। तो जन औषधि दिवस कब मनाया जाता है? जन औषधि दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष 7 मार्च को। और इसकी थीम अगर पूछे तो थीम रखी गई थी जन औषधि सस्ती भी और अच्छी भी, सस्ती भी और अच्छी भी जो है वो क्या रखी गई थी, इसकी थीम रखी गई थी। फिर आता है राजस्थान के किस जिले में कुपोषित बच्चों के लिए मिशन आर्या के तहत भीम प्रोजेक्ट आठ का संचालन किया गया? किस जिले में कुपोषित बच्चों के लिए मिशन आर्या के तहत भीम प्रोजेक्ट एट का जो संचालन किया गया वो हमारे राजस्थान के दौसा जिले में किया गया। किस जिले में किया गया? दौसा जिले में किया गया। फिर आता है पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स में जोधपुर निवासी किस खिलाड़ी ने तैराकी में कांस्य पदक जीता? तो इसकी चर्चा हमने पहले कर भी ली थी, लेकिन फिर भी अगर हम देखें तो योग्या सिंह, योग्या सिंह कहाँ की है? जोधपुर की है, जोधपुर की है। फिर आता है अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस जो है वो प्रतिवर्ष 8 मार्च को मनाया जाता है। और यही अगर क्वेश्चन आ जाता राष्ट्रीय महिला दिवस का, क्या आ जाता? राष्ट्रीय महिला दिवस का। तो राष्ट्रीय महिला दिवस अगर पूछे कब मनाया जाता है तो 13 फरवरी को मनाया जाता है। फिर आता है 8 से 12 मार्च तक नहान महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? नहान महोत्सव का आयोजन अगर हमारे राजस्थान में पूछे कहाँ किया गया, गया तो राजस्थान के कोटा जिले में किया गया। किस जिले में किया गया? राजस्थान के कोटा जिले के अंदर किया गया।
फिर अगर हम देखें क्वेश्चन आता है उदयपुर स्थित किस विश्वविद्यालय में बहुभाषीय साहित्य एवं कला महोत्सव मेले का आयोजन किया गया? तो विश्वविद्यालय की बात करें तो मोहनलाल सुखाड़िया, मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय, और इस विश्वविद्यालय में अगर हम देखें बहुभाषीय साहित्य एवं कला महोत्सव का आयोजन जो है वो किया गया था। तो मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय कहाँ है? उदयपुर में है। कोटा स्थित कृषि विश्वविद्यालय द्वारा किस फसल की नई किस्म काबुल फोर, अब ध्यान देना, अब एग्जामिनर पूछेगा काबुल फोर किसकी किस्म है, यानी कि आपके कृषि टॉपिक से ये क्वेश्चन जो है वो आपका सुपर इंपोर्टेंट बनता है। तो इसका राइट आंसर रहेगा चना। क्या रहेगा? चना। तो काबुल फोर जो है वो किसकी किस्म है? चना। किसके द्वारा विकसित की गई है? कृषि विश्वविद्यालय कोटा के द्वारा। फिर आता है महात्मा गांधी की जयंती के अवसर पर राज्य में उत्पादित खादी वस्त्रों पर 50% की विशेष छूट कब तक लागू रहेगी? यानी कि अगर हम देखें राजस्थान की बात करें चाहे भारत की बात करें, महात्मा गांधी की जयंती पर राजस्थान की अगर हम देखें तो 2 अक्टूबर, कब से? 2 अक्टूबर। तो गांधी जयंती 2 अक्टूबर, और 2 अक्टूबर से देखें तो 30 जनवरी, 2 अक्टूबर और 30 जनवरी, और 30 जनवरी की जब बात आएगी वो भी महात्मा गांधी से संबंधित है। 2 अक्टूबर भी किससे संबंधित है? महात्मा गांधी से। जन्म और मरण तिथि जो है वो आती है। फिर है राज्य में पहली बार इंटरनेशनल राजस्थानी कॉन्क्लेव का आयोजन कहाँ हुआ था, कब हुआ था, कब हुआ था? तो वर्ष 2000 में हुआ, वर्ष 2000 में हुआ। तो इंटरनेशनल राजस्थानी कॉन्क्लेव का आयोजन जो है वो पहली बार राजस्थान के अंदर जो है वो वर्ष 2000 में हुआ था, यानी कि 22-23 साल 23 वर्ष पूर्व की घटना है। फिर आता है हमारे इसी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन, 23-24 सितंबर 2023 को, 23-24 सितंबर 2023 को इंटरनेशनल राजस्थानी कॉन्क्लेव का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो पहली बार जो आयोजन है वो तो हुआ था 2000 में, और वर्ष 2023 में इसका आयोजन अगर पूछे किस कहाँ किया जाएगा तो जयपुर में किया जाएगा, उद्योग विभाग और राजस्थान फाउंडेशन के संयुक्त तत्वाधान में किया जाएगा। राजस्थान सरकार के शांति और अहिंसा विभाग, पहली बार इसका गठन किया गया। विभाग की ओर से राज्य राष्ट्र स्तरीय कौमी एकता कार्यक्रम जो है वो कहाँ आयोजन किया गया था? तो आयोजन कहाँ हुआ था? उदयपुर में हुआ था। फिर आता है राजस्थान बाजरा के बुआई क्षेत्र उत्पादन में देश में कौन से स्थान पर है? बाजरा के बुआई क्षेत्र व उत्पादन में देश में कौन से स्थान पर है? तो राजस्थान बाजरा की बात आएगी तो कौन से नंबर पर आएगा? प्रथम स्थान पर आएगा। अब उसी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन, वर्ष 2023 को संयुक्त राष्ट्र की ओर से किस वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है? तो अंतरराष्ट्रीय मिलेट्स वर्ष, अंतरराष्ट्रीय मिलेट्स वर्ष। तो राजस्थान के बजट में भी ये क्वेश्चन दिया हुआ है और आपके करंट जीके के अकॉर्डिंग भी क्वेश्चन बनता है कि वर्ष 2023 को किस रूप में मनाया जा रहा है, तो संयुक्त राष्ट्र की ओर से अंतरराष्ट्रीय मिलेट्स वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है। फिर आता है 13-14 मार्च 2023 को राजस्थान मिलेट्स कॉन्क्लेव का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया दुर्गापुरा में। और दुर्गापुरा कहाँ है? जयपुर जिले के अंदर है। फिर आपका आता है ज्वार का, बाजरे की पहले बात कर ली थी, अब है ज्वार। ज्वार के बुआई क्षेत्र और उत्पादन में राज्य का कौन सा स्थान है? ज्वार की अगर बात आएगी तो राजस्थान का कौन सा नंबर आएगा या कौन सा स्थान आएगा? तीसरा आएगा। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? तीसरा रहेगा। फिर क्वेश्चन आता है रणथंभौर अभ्यारण्य। रणथंभौर अभ्यारण्य की किस बाघिन को सरिस्का अभ्यारण्य में शिफ्ट किया गया है? पूर्व में कहा थी रणथंभौर अभ्यारण्य में, और रणथंभौर से अगर हम देखें तो कहां किया गया? सरिस्का अभ्यारण्य में। बाघिन टी एक सौ चौंतीस, टी एक सौ चौंतीस, टी एक सौ चौंतीस की अगर हम बात करें तो ये जो है वो आपका राइट आंसर रहेगा। टी एक सौ चौंतीस बाघिन, इसको क्या किया गया है? सरिस्का अभ्यारण्य शिफ्ट किया गया है। फिर आता है 10 से 12 मार्च 2023 शेखावाटी उत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? शेखावाटी की अगर हम बात करें तो शेखावाटी जो क्षेत्र है वो आपका सीकर, झुंझुनू ये क्षेत्र आता है। तो इसका मतलब है शेखावाटी का अगर हम देखें तो लक्ष्मणगढ़, और लक्ष्मणगढ़ जो है वो कहाँ है? सीकर जिले के अंदर है। और लक्ष्मणगढ़ सीकर में शेखावाटी महोत्सव यानी उत्सव का आयोजन किया गया। फिर आता है राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र ने महाराजा सूरजमल ब्रज विश्वविद्यालय भरतपुर का कुलपति किसे नियुक्त किया? तो महाराजा सूरजमल ब्रज विश्वविद्यालय जो है वो कहाँ है? भरतपुर में। इसका जो कुलपति नियुक्त किया वो प्रोफेसर रमेश चंद्रा है। प्रोफेसर रमेश चंद्रा ये इनके क्या हैं? कुलपति हैं। राज्यपाल कलराज मिश्र ने राज ऋषि भरतहरि मत्स्य विश्वविद्यालय ये कहाँ है? अलवर में। और इनके प्रोफेसर अगर हम बात करें शील सिंह यानी कि शील सिंधु पांडे, और इनको क्या बनाया गया है? कुलपति बनाया गया है या कुलपति नियुक्त किया गया है। फिर आता है राज्य सरकार को नए जिलों के गठन के संबंध में सुझाव देने के लिए 21 मार्च 2022। अब एक तो ये तारीख इंपॉर्टेंट है, कौन सी? 21 मार्च 2022। 21 मार्च 2022 को एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया था और वो जो समिति है वो कौन सी है, उसके अध्यक्ष कौन है? समिति का नाम है श्री राम लुभाया समिति। कौन सी? श्री राम लुभाया समिति।
फिर आता है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग की किन तीन योजनाओं को राष्ट्रीय स्तर पर सम्मान मिला है? अगर हम देखें तीनों योजनाएं अलग अलग अवार्ड मिला, जिसमें एक तो है गोल्ड अवार्ड और दो को है सिल्वर अवार्ड। हमारे राजस्थान के अंदर चलाई जा रही एक योजना है पालनहार योजना, और इस पालनहार योजना को अगर हम देखें तो गोल्ड अवार्ड मिला, गोल्ड अवार्ड यानी कि स्वर्ण पदक मिला। और फिर उसके बाद में देखें तो एक योजना आती है उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना, छात्रवृत्ति योजना। और इसी के साथ साथ एक योजना आती है और वो है मुख्यमंत्री कन्यादान योजना, मुख्यमंत्री कन्यादान योजना। और इन दोनों योजनाओं की अगर हम बात करें तो इनको कौन सा अवार्ड मिला? सिल्वर अवार्ड मिला है। तो एक योजना जिसको गोल्ड अवार्ड स्वर्ण पदक मिला वो कौन सी है? पालनहार योजना, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग की ये तीनों योजनाएं। फिर आता है राज्य की पहली पंचायत समिति स्तरीय नंदीशाला का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो राज्य की क्या है? पहली है। तो हमारे राजस्थान का कोहला फार्म या कोहला क्षेत्र, कोहला गांव, और कोहला गांव जो है वो राजस्थान की जिले में है, हनुमानगढ़ जिले के अंदर। और हनुमानगढ़ जिले के अंदर जो कोहला है वहां नंदीशाला का क्या किया गया है? शुभारंभ किया गया है, जो राज्य की पहली पंचायत समिति स्तरीय नंदीशाला है। फिर आता है राज्य में बिहेवियरल लैब की स्थापना कहाँ की जाएगी, जिसका प्रबंधन एवं संचालन आईआईएम उदयपुर द्वारा किया जाएगा? तो हमारे राजस्थान के जयपुर जिले, किस जिले में? जयपुर जिले के अंदर। और जयपुर में अगर हम देखें तो हरीश चंद्र माथुर राजस्थान राज्य लोक प्रशासन संस्थान है और वहां इसकी क्या की जाएगी? बिहेवियर लैब की स्थापना की जाएगी। 11 मार्च 2023 को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना, कौन सी? पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना के निर्माण के लिए कितने रुपए के वित्तीय प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान की है? तो 14,200 करोड़ रुपए। कितने? 14,200 करोड़ रुपए की अगर हम देखें ये राशि राजस्थान सरकार ने लगाए जाने की घोषणा की गई है। फिर आपका अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है और वो बनता है अलवर जिले के बानसूर में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति का अनावरण किसने किया? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति की अगर हम बात करें तो वो कहाँ है? अलवर जिले के बानसूर में। अगर अगर पूछे कि इसका अनावरण किसने किया तो श्रीमती शकुंतला रावत ने। लेकिन शकुंतला रावत की बात करें तो उद्योग में अगर हम देखें वाणिज्य मंत्री यानी कि शकुंतला रावत जी ने इसका क्या किया? शुभारंभ किया।
फिर आता है 11 मार्च 2023 को बीकानेर रियासत की किस पूर्व राजमाता का निधन हो गया? तो बीकानेर रियासत और बीकानेर रियासत की पूर्व राजमाता जिसका नाम है सुशीला कुमारी। क्या नाम है? सुशीला कुमारी। और सुशीला कुमारी जी का क्या हो गया? निधन हो गया। तो सुशीला कुमारी जिनका निधन 11 मार्च 2023 को हुआ, किस रियासत की पूर्व राजमाता है? तो बीकानेर रियासत की पूर्व राजमाता है। फिर है महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा जयपुर निवासी किस महिला को इंदिरा महिला शक्ति अवार्ड से सम्मानित किया गया? इंदिरा महिला शक्ति अवार्ड से जिसे सम्मानित किया गया उसका नाम है इनाया खान। क्या नाम है? इनाया खान। तो इनाया खान की बात करें तो इनाया खान कहाँ की है? जयपुर की। और जयपुर की इनाया खान को किस अवार्ड से सम्मानित किया गया? इंदिरा महिला शक्ति अवार्ड से सम्मानित किया गया। फिर आता है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने किस जिले के 11 वर्षीय नन्हे स्केच आर्टिस्ट अंजू शुक्ला को मुख्यमंत्री निवास पर बुलाकर सम्मानित किया या उन्हें उत्साह बढ़ाया उनका? तो राजस्थान के बांसवाड़ा जिले के 11 वर्षीय नन्हे स्केच आर्टिस्ट यानी कलाकार हैं, किस जिले के? बांसवाड़ा जिले के। और बांसवाड़ा जिले के जिनका नाम क्या है? अंजू शुक्ला। फिर आती है राजस्थान के अंदर राज्य विधानसभा में वीडियो वॉल का लोकार्पण किसने किया? वीडियो वॉल का लोकार्पण जो है वो राजस्थान के अंदर डॉक्टर सीपी जोशी द्वारा किया गया। किसके द्वारा? डॉक्टर सीपी जोशी जी के द्वारा इसका लोकार्पण किया गया। विधानसभा की बात करें तो वीडियो वॉल है ये। राजस्थान हस्तशिल्प कलाएं एवं उसका अंग्रेजी अनुवाद द हैंडीक्राफ्ट ऑफ राजस्थान नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो पन्ना लाल मेघवाल जी। पन्ना लाल मेघवाल जी जो है वो इस पुस्तक के क्या हैं? लेखक है। तो पन्नालाल मेघवाल जी की बात करें तो उनके द्वारा लिखित पुस्तक है द हैंडीक्राफ्ट ऑफ राजस्थान. फिर आता है वर्ष 2023-24 में किस देश के सहयोग से राज्य के 13 जिलों में सोलह करोड़ रुपए की राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता विकास परियोजना शुरू की जाएगी? तो राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता विकास परियोजना जो है वो किस देश के सहयोग से चल रही है या चलेगी? तो ध्यान रख लेना फ्रांस के सहयोग से। किस देश के सहयोग से? फ्रांस के सहयोग से चलेगी। राणा प्रताप सागर बांध का मॉडल बनाने वाले व्यक्ति जिनका मार्च 2023 में निधन हो गया। राजस्थान के अंदर राणा प्रताप सागर जो बांध है उसका जो डिजाइन मॉडल बनाने वाले थे दुलाराम पंवार जी, और दुलाराम पंवार जी का क्या हो गया? निधन हो गया। दुलाराम पंवार।
फिर आता है तेरह चौदह मार्च को आयोजित मिलेट्स कॉन्क्लेव में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने किस ऐप को लॉन्च किया जिसमें कोई भी किसान कृषि विभाग की सभी योजनाओं को मोबाइल पर देख सकेगा या देख सकता है। कृषि विभाग की सभी योजनाओं को देखने के लिए राज किसान सुविधा ऐप बनाया गया। राज किसान सुविधा ऐप जो है वो बनाया गया। राज किसान कृषि विभाग की अगर अगर हम देखें तो राज किसान साथी पोर्टल है। कौन सा है? राज किसान साथी पोर्टल। तो राज्य सरकार ये कहती है कि राजस्थान के अंदर सभी किसानों को जो जानकारी दी जा रही है योजनाओं की, वो जो है वो किसमें मिलेगी? राज किसान साथी पोर्टल। नए जिलों के निर्माण हेतु गठित कमेटी कौन सी है जिसका कार्यकाल छह माह के लिए बढ़ा दिया गया? यानी कि मार्च 2023 में जिसका कार्यकाल बढ़ाया गया था। तो नए जिलों के निर्माण के लिए कमेटी जो है वो है doctor Ram Lubhaya, doctor Ram Lubhaya committee या समिति। फिर आता है अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस। 8 मार्च पर राज्य सरकार की ओर से इंदिरा प्रियदर्शनी अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो इंदिरा प्रियदर्शनी अवार्ड जो है वो मिला था लक्षिता शर्मा, लक्षिता शर्मा और दिया अरोड़ा को, और दिया अरोड़ा को दिया गया था। तो काफी चर्चा में रही थी ये दोनों। इंदिरा प्रियदर्शनी अवार्ड 8 मार्च को प्रदान किया गया, जो जिला स्तर पर टॉप रहते हैं उनको। फिर आता है इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना। इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना जो पहले शुरू की गई थी उसमें दायरा कम था, यानी कि एक वर्ष के लिए थी। फिर इसके दायरे को वर्तमान में बढ़ा दिया गया और वर्तमान में इसके दायरे को बढ़ाते हुए जो अवधि है वो कब तक की कर दी गई है? मार्च 2024 तक की कर दी गई है। और मार्च 2024 तक जिसमें ब्याज मुक्त जो ऋण है ये उपलब्ध करवाया जाता है। और कितने रुपए उपलब्ध करवाया जाता है? पचास हजार रुपए का। शहरी क्षेत्र में शुरू की गई योजना। फिर है 12 मार्च को सूरतगढ़ वायुसेना स्टेशन, यानी Sri Ganganagar जिले के अंदर है सूरतगढ़ वायुसेना स्टेशन, और उसमें एयर शो में वायुसेना के किस जाबाज टीम ने हवाई करतब का प्रदर्शन किया था? तो उनकी जो टीम है जिसका नाम है सूर्य किरण, सूर्य किरण एरोबेटिक टीम। और इस टीम की अगर हम बात करें तो इन्होंने क्या किया था? प्रदर्शन किया था। और प्रदर्शन कब हुआ था? 12 मार्च 2023 को हुआ था। वायुसेना स्टेशन है सूरतगढ़ में एयर शो का आयोजन किया गया था।
फिर राजस्थान के किस जिले ने आईएम शक्ति योजना में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? आईएम शक्ति योजना के तहत राजस्थान के झुंझुनू जिले ने, किस जिले ने? झुंझुनू जिले ने मार्च 2023 में प्रथम स्थान प्राप्त किया। आईएम शक्ति योजना और उड़ान योजना काफी चर्चा में रही हुई है। फिर है जोधपुर के किस साहित्यकार को कालीचरण मिश्रा साहित्य भूषण सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर रहेगा हमारा हरिप्रकाश राठी। हरिप्रकाश राठी जी को जोधपुर के हैं, जिनको कालीचरण मिश्रा साहित्य भूषण सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया। फिर आता है आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन राजस्थान के रोपवे रोपवे के अकॉर्डिंग क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है कि राजस्थान का तीसरा सबसे लंबा रोपवे जो 600 मीटर का उसका निर्माण कहाँ किया जाएगा, यानी प्रस्तावित है। तो राजस्थान के अंदर बीजासन माता मंदिर, कौन सा? बीजासन माता मंदिर। और बीजासन माता मंदिर की बात करें तो बीजासन माता मंदिर जो है वो राजस्थान के बूंदी जिले के अंदर है और बूंदी जिले में राजस्थान का तीसरा सबसे लंबा रोपवे यानी कि 600 मीटर का निर्माण किए जाने की क्या की गई है प्रस्तावना, यानी कि ये प्रस्तावित। फिर है राजस्थान के राजसमंद में किस महिला सांसद ने बहरीन में एक अंतर संसदीय संघ की असेंबली मीटिंग में भाग लिया? तो हमारे राजस्थान के राजसमंद की सांसद है दिया कुमारी, और दिया कुमारी जी ने क्या किया है, इस असेंबली मीटिंग में भाग लिया है। फिर आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, और इसी की दृष्टि से अगर हम बात करें तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार ने मदरसा पैरा टीचर का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? शिक्षक भर्ती की अगर हम बात करें, college lecturer, first grade, second grade, REET, mains की बात करें, उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि मदरसा पैरा टीचर का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? शिक्षा अनुदेशक कर दिया गया। क्या कर दिया गया है? शिक्षा अनुदेशक इनका नाम कर दिया गया है। फिर आता है राजस्थान में जयपुर पहला ईट राइट के बाद किन दो स्टेशनों को खाद्य गुणवत्ता के मानकों को लागू करने के लिए FSSAI द्वारा ईट राइट स्टेशन का दर्जा दिया गया है, जिनमें से एक तो आएगा हमारा अलवर जिले का और दूसरे देखें तो अजमेर, अजमेर स्टेशन। ये अलवर और अजमेर स्टेशन है और इनको कितने वर्ष तक के लिए? दो वर्ष तक, दो वर्ष तक इनको FSSAI right eat station का दर्जा दिया गया है, ईट राइट स्टेशन।
फिर राज्य सरकार ने आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को आर्थिक संबल देने के लिए उनका मानदेय जो है वो कितने प्रतिशत बढ़ाया है? तो आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की अगर हम बात करें तो उनका मानदेय जो है वो बढ़ाए जाने की अगर हम बात करें तो 45 प्रतिशत जो है वो आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को मानदेय बढ़ाया गया है, यानी कि वेतन बढ़ाया गया है। फिर हम बात करते हैं भरतपुर के किस खिलाड़ी ने बरेली उत्तर प्रदेश में आयोजित तिरसठवीं राष्ट्रीय राष्ट्रीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता के तिरसठ किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता? तो हमारे राजस्थान के ललित कुमार, ललित कुमार जो किस जिले के हैं? भरतपुर के निवासी हैं और किस खेल से संबंधित हैं? ताइक्वांडो खिलाड़ी हैं। और तिरसठवीं राष्ट्रीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता में इन्होंने कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक जीता है। फिर हम बात करते हैं केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का चौरासीवां स्थापना दिवस राज्य में कहां मनाया गया? तो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का चौरासीवां स्थापना दिवस राजस्थान में जोधपुर में मनाया गया, जोधपुर में मनाया गया। आगे बढ़ते हैं, फिर आता है अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना में प्रथम पुरस्कार किस जिला कलेक्टर को दिया गया? तो उस समय जिला कलेक्टर की अगर हम बात करें तो जिला हनुमानगढ़, जिला हनुमानगढ़ और जिला कलेक्टर जो उस समय की अगर हम देखें तो वो थी रुक्मणी रियाड़। कौन है? रुक्मणी रियार। रुक्मणी रियार जो है वो जिला कलेक्टर जिला हनुमानगढ़, और उनको ये पुरस्कार दिया गया था। और ये पुरस्कार कब दिया गया था? मार्च 2023। तारीख कौन सी आएगी? आठ आठ की होनी की अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? 8 मार्च को मनाया जाता है। फिर देखें तो आपका जियोग्राफी का एक पार्ट क्वेश्चन बनता है, गोठड़ा बांध। गोठड़ा बांध किस जिले में है? तो अगर हमसे पूछे कि गोठड़ा बांध किस जिले में है तो राजस्थान के बूंदी जिले में। अंतरराष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर पूछे कि अंतरराष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है तो अंतरराष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष 14 मार्च को। तो 14 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? अंतरराष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। फिर आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, a Swiss firm IQ Air के द्वारा जारी की गई नई विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट में दुनिया का तीसरा सबसे प्रदूषित शहर है कौन सा है? भारत का भी सबसे प्रदूषित शहर अगर हम देखें तो भी, और पूरी दुनिया का तीसरा और राजस्थान का भी सबसे प्रदूषित शहर अगर कोई है तो वो है भिवाड़ी। और भिवाड़ी की बात करें तो भिवाड़ी कहाँ है? अलवर जिले के अंदर है। भिवाड़ी कहाँ है? अलवर जिले के अंदर है। राजस्थान पुलिस द्वारा सोशल मीडिया पर अपराधियों की फॉलो करने वाले युवाओं को जागरूक करने के लिए एक अभियान चलाया। उस अभियान का नाम अगर देखें तो उस अभियान का नाम क्या रखा गया? तो राजस्थान की राजस्थान पुलिस ने एक ऑपरेशन चलाया, ऑपरेशन अभियान, जिसे नाम दिया गया ऑपरेशन गार्जियन।
क्या रखा गया? ऑपरेशन गार्जियन। और ऑपरेशन गार्जियन जो है ये चलाया गया ताकि कोई जो अपराधी है या गैंगस्टर है उसको फॉलो ना करे या उनके खिलाफ अगर हम देखें राजस्थान सरकार ने एक कानून जो है वो बनाया, अभियान चलाया है। फिर आता है प्रतिवर्ष 15 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस। तो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रति वर्ष 15 मार्च को मनाया जाता है। तो 15 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। फिर आता है राजस्थान में पानी व बिजली के क्षेत्र में कार्य कर रही परमाणु सहेली के नाम से मशहूर, परमाणु सहेली के नाम से मशहूर किस महिला को राष्ट्रीय महिला उत्कृष्टता सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया? तो हमारे राजस्थान की डॉक्टर नीलम गोयल, और नीलम गोयल की बात करें तो इन्हें परमाणु सहेली के नाम से जाना जाता है और इनको राष्ट्रीय महिला उत्कृष्टता पुरस्कार जो है वो दिया गया। फिर आता है आफरी। आफरी द्वारा तरुमित्र पुरस्कार किसे सम्मानित किया गया? आफरी और काजरी दोनों कहाँ है? जोधपुर के अंदर है, ठीक है। और हमारे राजस्थान के अंदर राधिका बिश्नोई, क्या नाम आएगा? राधिका बिश्नोई। और राधिका बिश्नोई को तरुमित्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया। फिर आता है राजस्थान के पहले सरकारी हॉर्स पोलो क्लब ग्राउंड कहां बनाने की घोषणा की गई है? यानी कि राजस्थान के पहले सरकारी हॉर्स पोलो क्लब ग्राउंड की अगर हम बात करें तो ये ग्राउंड बनाया जाएगा उदयपुर जिले के अंदर, और ये आपका क्या बनता है? अच्छा या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। फिर आता है परीक्षा सेतु। परीक्षा सेतु नामक उपन्यास, और इस उपन्यास के लेखक अगर हम देखें तो एक महिला है जिनका नाम है डिम्पल। क्या नाम है? डिम्पल। डिम्पल जो है उन्होंने एक उपन्यास लिखा। उपन्यास की अगर हम बात करें तो नाम आता है परीक्षा सेतु। फिर आता है राजस्थान के कुल क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत वन क्षेत्र है? कितने प्रतिशत है वन क्षेत्र है? राजस्थान की जियोग्राफी में वन वाला क्वेश्चन, और उसी के दौरान देखें तो 9.6 प्रतिशत, और बाई चांस अगर ऑप्शन में 9.6 ना हो तो 9.7 प्रतिशत, यानी कि दोनों भी क्या रहेंगे आपके राइट रहेंगे, दोनों ऑप्शन में नहीं आएंगे, ऑप्शन में दोनों नहीं आएंगे। 9 पॉइंट अगर हम देखें 60 है, क्या है? 9.60 है, तो इसका मतलब है 9.60 या तो वो एग्जिट देगा, नहीं तो 9.6 दे देगा या 9.7 दे देगा, दोनों ऑप्शन में कभी नहीं आएंगे। तो 9.6 जो हमारा जो है वो राइट आंसर रहेगा। फिर भी अगर बाई चांस अगर देखें तो हो सकता है कि ये एक डाटा बदल जाए। फिर प्रदेश में सुरक्षित वन क्षेत्र बढ़कर कितने प्रतिशत हो गया है? सुरक्षित वन क्षेत्रफल की अगर हम बात करें, सुरक्षित वन क्षेत्र जो है वो तीन पॉइंट बानवे प्रतिशत हो चुका है राजस्थान के अंदर। फिर आता है राजस्थान के किस योजना के तहत पांच करोड़ पौधों का वितरण होगा। पांच करोड़ पौधों का वितरण अगर हम देखें तो राजस्थान के अंदर शुरू की गई एक योजना tree outside, tree outside forest in Rajasthan, forest in Rajasthan. और इसी योजना के तहत कितने पौधों का वितरण होगा? पांच करोड़ पौधों का वितरण होगा। मारवाड़ की पहली मेडिकल यूनिवर्सिटी का निर्माण कहां किया जा रहा है? कौन सी? मारवाड़ की पहली मेडिकल यूनिवर्सिटी। और मारवाड़ जब आएगा तो समझ लेना जोधपुर, और जोधपुर में बोरावाड़ा। कौन सा? बोरावास। और बोरावास जो है वो आपके जोधपुर जिले के अंदर है, और जोधपुर के अंदर पहली मेडिकल यूनिवर्सिटी जो है वो मारवाड़ की स्थापना की जा रही है। राज्य के किसानों को बिजली कनेक्शन जारी करने में किस डिस्कॉम ने बड़ी उपलब्धि हासिल की है? बिजली कनेक्शन जारी करने की अगर बात आएगी तो आएगा अपना जयपुर, सॉरी जयपुर नहीं अजमेर आएगा, जयपुर नहीं अजमेर आएगा। अजमेर विद्युत वितरण, कल भी हमने इसकी चर्चा की थी। विद्युत निगम यानी कि वितरण निगम जो है उसने अगर हम देखें तो बिजली कनेक्शन जारी करने में सबसे ज्यादा जो है वो उपलब्धि हासिल की। 16 मार्च 2023 को राज्य सरकार ने एक अधिसूचना जारी की कर कितने जिलों के 8108 गांवों को अभावग्रस्त घोषित किया है। 16 मार्च 2023 को जो जारी की गई अधिसूचना उसमें हमारे राजस्थान के कितने जिले आते हैं? 16 जिले आते हैं। कितने? 16 जिलों के 8108 गांवों को क्या किया गया? अभावग्रस्त घोषित किया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने राज्य में 19 नए जिले और 3 नवीन संभाग बनाए जाने की घोषणा कब की थी? तो 17 मार्च 2023 को। कब की थी? 17 मार्च 2023 को, जिसमें अगर हम देखें तो पूर्व में 33 जिले, नए 19 जिलों का गठन, वर्तमान में कुल जिले कितने? 50, संभाग पहले 7, वर्तमान में नए 3 संभाग, यानी कि टोटल संभाग की संख्या 10। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? कौन सा टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? तो राजस्थान की अगर हम बात ना करके राष्ट्र की बात करें, भारत की बात करें तो पूरे भारत में प्रति वर्ष 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस जो है वो मनाया जाता है। तो 16 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया जाता है। तीन से सॉरी छह से तेरह मार्च 2023 भारत व सिंगापुर के बीच किस युद्धाभ्यास के तेरहवें संस्करण का आयोजन जोधपुर में हुआ? तो अगर हम देखें एक युद्धाभ्यास जिसका नाम है बोल्ड कुरुक्षेत्र, क्या नाम है? बोल्ड कुरुक्षेत्र। तो अगर हमसे ये पूछे कि बोल्ड कुरुक्षेत्र का आयोजन कहाँ हुआ? जोधपुर में। कब हुआ? 6 से 13 मार्च। किन दो देश के सेनाओं के बीच में? भारत व सिंगापुर के बीच में। और संस्करण कौन सा था? तेरहवां। तेरहवां संस्करण छह से तेरह मार्च। किस योजना के अंतर्गत राजस्थान सरकार द्वारा अल्पसंख्यक वर्ग के युवाओं को फ्रेंच, जर्मनी, अरबी, फारसी और अंग्रेजी भाषाएं सिखाई जाएगी? राजस्थान सरकार द्वारा अल्पसंख्यक वर्ग के युवाओं के लिए अगर हम देखें फ्रेंच, जर्मनी, अरबी, फारसी और अंग्रेजी जो भाषा है वो सिखाई जाएगी। जिसके अगर हम बात करें तो नाम आता है आपका मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक, मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक भाषा दक्षता एवं संप्रेषण एवं संप्रेषण कौशल योजना। और इस योजना के तहत जो है वो इनको क्या सिखाई जाएगी? भाषाएं सिखाई जाएगी। फ्रेंच, जर्मनी, अरबी, फारसी, अंग्रेजी, इन सभी भाषाओं को राजस्थान सरकार ने इस योजना के तहत सिखाने की बात बताई है। फिर आता है राज्य की पहली दिव्यांगजन यूनिवर्सिटी की स्थापना कहाँ की जाएगी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है आपका। दिव्यांगजन यूनिवर्सिटी की बात करें तो ये यूनिवर्सिटी है जयपुर, जामडोली जयपुर के अंदर, जामडोली जयपुर के अंदर। अटल प्रोग्रेस वे किस नदी के किनारों पर बसे शहरों को आपस में जोड़ने के लिए बनाया जा रहा है? अटल प्रोग्रेस वे की अगर हम बात करें तो ये चंबल नदी, किस नदी की बात आएगी? चंबल नदी। और चंबल नदी में कोटा व बारां जिले आ जाएंगे, जिसके तहत जो है वो इसका निर्माण कार्य किया जा रहा है। फिर आता है राज्य के तीन नवीन संभाग, यानी राजस्थान के जिले, जिले कितने बने? जिले अगर हम देखें तो 19 बने, 19 जिले, 33 पूर्व, टोटल 50, संभाग पूर्व में 7। वर्तमान में अगर हम देखें तीन नए संभाग का गठन किया गया, बांसवाड़ा, पाली और सीकर। कौन कौन से? एक तो आएगा आपका बांसवाड़ा, दूसरा आ जाएगा आपका पाली, तीसरा आ जाएगा आपका सीकर। यानी कि अब इनको देखते हुए राजस्थान में संभाग जो वो कितने हो जाएंगे? 10। राज्य में कुल कितने जिले और संभाग हो गए हैं? जिले अगर पूछे तो कितने हैं? 50 जिले। संभाग पूछे तो कितने हो गए हैं? 10 संभाग, 10 संभाग हो गए हैं। फिर आता है आपका क्वेश्चन, महाकाल उज्जैन की तर्ज पर 100 करोड़ रुपए की लागत से जयपुर के किस मंदिर का निर्माण किया जाएगा? महाकाल उज्जैन की तर्ज पर 100 करोड़ रुपए की लागत से जयपुर के अंदर गोविंद देव जी के मंदिर का निर्माण किया जाएगा। कौन सा? गोविंद देव जी का मंदिर। राज्य विधानसभा ने राजस्थान स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक 2022 को ध्वनि मत से कब पारित किया? तो राजस्थान स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक 2022 जो काफी चर्चा में रहा था, इस विधेयक को पारित किया था इक्कीस मार्च 2023।
फिर एक विधेयक और आ जाएगा आगे 19, ठीक है, वो अब अलग तारीख आएगी। 20 मार्च 2023 को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने Rajiv Gandhi knowledge service and innovation hub का शिलान्यास कहाँ किया? तो ये किया जोधपुर में। और Rajiv Gandhi knowledge and innovation hub की बात करें तो कोटा, जयपुर, जोधपुर, ये तीन जिलों में या तीन जिला मुख्यालयों पर जो है वो स्थापित है। Rajiv Gandhi knowledge service and innovation hub budget 2022-23 में, जिसमें अगर हम देखें तो 20 मार्च 2023 को इसकी स्थापना कहाँ की गई है? जोधपुर में शिलान्यास किया गया है। फिर क्वेश्चन आता है, राज्य विधानसभा ने राजस्थान सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम स्थापना और प्रवर्तन का सुदृढ़ीकरण संशोधन विधेयक 2023 को ध्वनि मत से कब पारित किया? यानी कि ये जो विधेयक है, इन विधेयक की अगर हम बात करें तो तारीख ही पूछी जाती है, तो तारीख आएगी आपकी 20 मार्च, 20 मार्च 2023। फिर राज्य विधानसभा द्वारा नगर पालिकाओं में निर्वाचन अयोग्यता से संबंधित राजस्थान नगर पालिका संशोधन विधेयक 2023 को कब पारित किया? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है आपका नगर पालिका यानी राज्य प्रशासन का क्वेश्चन बनता है। और राज्य प्रशासन के क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखें तो इसकी तारीख जो आएगी वो आएगी आपकी 20 मार्च। कौन सी? 20 मार्च। और 20 मार्च 2023 को ये क्या कर दिया गया? विधेयक पारित कर दिया गया। फिर देखिए राजस्थान के अंदर राज्य विधानसभा ने अधिवक्ताओं के विरुद्ध हिंसा को रोकने के लिए राजस्थान अधिवक्ता संरक्षण विधेयक 2023 के संशोधन को कब से पारित किया गया? तो इसका राइट आंसर रहेगा 21 मार्च। कब रहेगा? 21 मार्च। तो राजस्थान अधिवक्ता संरक्षण विधेयक 2023 संशोधित रूप से कब पारित किया गया? तो 21 मार्च 2023 को किया गया। फिर 21 मार्च 2023 को शिक्षा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला द्वारा प्रदेश के कितने जिलों के चिन्हित विद्यालयों में स्मार्ट शाला प्रोग्राम का शुभारंभ किया? तो स्मार्ट शाला प्रोग्राम की अगर हम बात करें तो राजस्थान के आएंगे आठ जिले। कितने जिले आएंगे? आठ जिले। हो सकता है कि वो हमसे पूछ ले कि आठ जिले कौन कौन से हैं या कौन सा शामिल है या नहीं है। तो धौलपुर, बारा, करौली, सिरोही, धौलपुर, बारा, सिरोही, करौली, जैसलमेर, जोधपुर, जैसलमेर, जोधपुर, जयपुर और बीकानेर, जयपुर और बीकानेर, ये वो आठ जिले हैं जहां स्मार्ट शाला प्रोग्राम का क्या किया गया? शुभारंभ किया गया। किसके द्वारा? डॉक्टर बी डी कल्ला जी के द्वारा।
London world book of records ने राजस्थान के सरकारी स्कूलों में संचालित किस कार्यक्रम को सम्मानित किया? हमारे राजस्थान के अंदर एक कार्यक्रम चलता है नो बैग डे, और नो बैग डे जो है वो कब चलता है? प्रति शनिवार को चलता है, यानी कि बैग लेके नहीं जाना। और इसी सरकारी स्कूल में संचालित इस कार्यक्रम को London world book of record ने क्या किया है? सम्मानित किया है। फिर आता है उड़ीसा में आयोजित all India public sector golf championship में सर्वश्रेष्ठ गोल्फर के रूप में किसे चुना गया? डॉक्टर देवेंद्र कुमार या देवेंद्र कुमार जी को चुना गया। कौन है? देवेंद्र कुमार। देवेंद्र कुमार का संबंध किस जिले से है? जयपुर जिले से। किस खेल से है? गोल्फ खेल से। किससे है? गोल्फ से संबंधित। फिर है 24 से 26 मार्च तक सोलहवां अखिल भारतीय राज्य नागरिक प्रशासनिक सेवा महासंघ का अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया था? तो 24 से 26 मार्च सोलहवां अखिल भारतीय राज्य नागरिक प्रशासनिक महासंघ का आयोजन जो है वो हमारे राजस्थान में, और राजस्थान में अगर देखें तो कहाँ हुआ? जयपुर जिले के अंदर किया गया था। फिर आता है राज्य सरकार द्वारा प्रदेश की नंदी शालाओं को अब नौ माह के स्थान पर कितने समय तक के लिए अनुदान दिया जाएगा? ये कौन सी है? नंदी शाला है। ये क्या है? गौशाला है। ये गौशाला है। नंदी शालाओं में नौ माह का जो अनुदान मिलता था उसको दायरे को बढ़ाते हुए कितना कर दिया गया है? बारह माह कर दिया गया है, यानी कि पूरे वर्ष दिया जाएगा। राज्य सरकार द्वारा गौशालाओं में अपाहिज और अंधे गौवंश के लिए भरण पोषण के लिए जो अनुदान समय सीमा थी उसका दायरा भी बढ़ा दिया गया, और उसका दायरा बढ़ा के भी कितना कर दिया गया है? बारह माह है, यानी कि पूरे वर्ष कर दिया गया है। तो ध्यान दे लेना, गौशालाओं में अपाहिज और अंधे गौवंश के लिए भरण पोषण के लिए भी बारह महीने, और नंदीशालाओं में भी अगर हम देखें तो उनके लिए भी कितना कर दिया गया है? बारह महीने कर दिया गया है। फिर है राजस्थान आईटी डे का आयोजन 19 से 21 मार्च तक कहाँ किया गया? आईटी डे का आयोजन जो है वो राजस्थान के जयपुर जिले में किया गया। कहाँ? जयपुर जिले के अंदर किया गया। फिर आता है आपका थार महोत्सव। कौन सा? थार महोत्सव। सबको पता है कि थार महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो थार महोत्सव का आयोजन होता है बाड़मेर में। थार महोत्सव का आयोजन कहाँ होता है? बाड़मेर जिले के अंदर होता है। फिर बात आती है शिक्षा मंत्री। शिक्षा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला, और बी डी कल्ला ने 19 मार्च को किस स्थान पर हैंडबॉल और बास्केटबॉल के सिंथेटिक कोर्ट का शिलान्यास किया? तो हमारे राजस्थान के अंदर आता है सादुल स्पोर्ट्स स्कूल। कौन सा आता है? सादुल स्पोर्ट्स स्कूल। और सादुल स्पोर्ट्स स्कूल अगर पूछ ले कहाँ है तो बीकानेर के अंदर, और बीकानेर के अंदर इन सिंथेटिक कोर्ट का क्या किया है? शिलान्यास किसने किया है? शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला ने 19 मार्च 2023 को हैंडबॉल और बास्केटबॉल।
फिर आता है प्रतिवर्ष 18 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? 18 मार्च की अगर हम बात करें या पूछे कि आयुध कारखाना दिवस कब मनाया जाता है, कौन सा? आयुध कारखाना दिवस। तो आयुध कारखाना दिवस जो है वो प्रतिवर्ष मनाया जाता है 18 मार्च को। 18 मार्च से 1 अप्रैल तक प्रसिद्ध रावल मल्लीनाथ तिलवाड़ा पशु मेले का आयोजन कहाँ किया गया? मल्लीनाथ तिलवाड़ा पशु मेले का आयोजन कहाँ किया जाता है? बाड़मेर जिले में किया जाता है। कहाँ किया जाता है? बाड़मेर जिले के अंदर किया जाता है। तो मल्लीनाथ तिलवाड़ा पशु मेले का आयोजन जो है वो राजस्थान के बाड़मेर जिले में किया जाता है या किया गया। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने राजस्थान के किस चिकित्सालय में रोबोटिक सर्जरी यूनिट स्थापित करने की मंजूरी प्रदान की है? तो राजस्थान के अंदर मथुरा दास चिकित्सालय, कौन सा? मथुरा दास माथुर चिकित्सालय। और मथुरा दास माथुर चिकित्सालय जो है वो राजस्थान के किस जिले में है? जोधपुर जिले के अंदर है। और जोधपुर जिले के अंदर स्थित मथुरा दास माथुर चिकित्सालय में रोबोटिक सर्जरी यूनिट का क्या किया गया है? लोकार्पण यानी कि स्थापना की गई। फिर आता है 19 से 21 मार्च तक नेशनल योगा प्रतियोगिता 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो राजस्थान के अंदर 19 से 21 मार्च नेशनल योगा प्रतियोगिता का आयोजन जो है वो जोधपुर जिले के अंदर किया गया। कहाँ किया गया? जोधपुर जिले के अंदर किया गया। फिर आता है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने किस योजना का शुभारंभ किया गया जिसके तहत प्रदेश के दिव्यांग, वृद्ध, विधवा महिलाओं आदि आश्रित लोगों को जन कल्याणकारी योजनाओं से घर बैठे जोड़ा जा सकेगा। घर बैठे बुजुर्गों को जोड़ने के लिए, दिव्यांगजनों को, वृद्धजनों को जोड़ने के लिए राजस्थान सरकार ने एक योजना स्टार्ट की है। और उस योजना की अगर हम बात करें तो मुख्यमंत्री आश्रित सेवा योजना कौन सी है? मुख्यमंत्री आश्रित सेवा योजना। और मुख्यमंत्री आश्रित सेवा योजना से अगर हम देखें तो प्रदेश के दिव्यांग, वृद्धजन, विशेष योग्यजन, उनको जिनकी यानी किसी योजना में जिनका नाम नहीं जुड़ा हुआ तो उनको घर बैठे जो है वो क्या कर दिया जाएगा, उनका नाम है जोड़ा जाएगा। 20 मार्च 2023 को राजस्थान विधानसभा के एक समारोह के दौरान में वर्ष 2022 और 2023 के लिए सर्वश्रेष्ठ विधायक सम्मान जो पुरस्कार है ये किसे दिया गया? वर्ष 2022 के लिए और 2023 के लिए। वर्ष 2022 की अगर हम बात करें तो शिव विधानसभा, कौन सी? शिव विधानसभा, और नाम आएगा आपका अमीन खान, नाम आएगा अमीन खान। और 2023 के लिए अगर हम देखें तो अजमेर दक्षिण, अजमेर दक्षिण, और नाम आएगी अनिता बघेल। अनिता बघेल नाम आएगा, तो ध्यान दे लेना। अनिता बघेल जो है वो तो है वर्ष 2023, 2023 और 2022 में देखें तो विधानसभा जो विधायक है वो अगर हम देखें तो आ जाएगी शिव विधानसभा क्षेत्र, ठीक है, अमीन खान। फिर आता है प्रतिवर्ष 20 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? राजस्थान पुलिस के अंदर भी एक क्वेश्चन आया था, काफी चर्चा में रहा था, विश्व गौरैया दिवस। विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? विश्व गौरैया दिवस मनाया जाता है 20 मार्च को। राजस्थान कौशल एवं आजीविका विकास निगम की ओर से 21 मार्च को किस स्थान पर इंडस्ट्रीज कनेक्ट 2023 का आयोजन किया जाएगा, यानी कि किया गया, किया गया, क्योंकि उस समय तो, तो किया जाएगा लेकिन वर्तमान में किया गया। तो हमारे राजस्थान के अंदर अगर हम देखें तो भिवाड़ी अलवर, राइट आंसर क्या रहेगा? भिवाड़ी। और भिवाड़ी कहाँ है? अलवर जिले के अंदर। फिर आएगा आपके राज्य के किस जिले में हस्तशिल्प निदेशालय यानी कि सेंटर खोला जाएगा? तो राजस्थान के किस जिले के अंदर हस्तशिल्प सेंटर जो है वो खोले जाने की घोषणा की गई है? तो राजस्थान के जोधपुर जिले में। किस जिले के अंदर? राजस्थान के जोधपुर जिले के अंदर। फिर है राजस्थान अंतरराष्ट्रीय एक्सपो का आयोजन प्रतिवर्ष किस जिले में आयोजित होगा? यानी राजस्थान के अंदर अंतरराष्ट्रीय एक्सपो का आयोजन होगा वो भी प्रतिवर्ष, क्या होगा? प्रतिवर्ष होगा। तो प्रतिवर्ष अगर पूछे कहाँ किया जाएगा तो इसका आयोजन किया जाएगा राजस्थान के जोधपुर जिले में। कहाँ किया जाएगा? राजस्थान के जोधपुर जिले के अंदर किया जाएगा। विश्वविद्यालयों की संख्या की दृष्टि से राजस्थान देश में कौन से स्थान पर है? विश्वविद्यालयों की दृष्टि से देखें तो राजस्थान जो देश में अगर पूछे कौन से स्थान पर है तो दूसरे स्थान पर है। कौन से स्थान पर है? दूसरे स्थान पर है। फिर है आपके राजस्थान दूध उत्पादन में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूध संकलन के मामले में राजस्थान हमने देखा, कल हमने पढ़ा था फरवरी का जब हमने करंट अफेयर किया तो उसमें मैंने बताया कि दूध संकलन के मामले में राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? तीसरा है। लेकिन दूध उत्पादन में राजस्थान का अगर देश में पूछे तो कौन सा स्थान है? प्रथम स्थान है। तो नोट में रख लेना, दूध संकलन के मामले में अगर देखे तो राजस्थान जो है वो कौन से नंबर पर है? तीसरे नंबर पर है। फिर राजस्थान की बात आती है, देश के कितने प्रतिशत दूध का उत्पादन राजस्थान में हो रहा है? तो राजस्थान 15.5 प्रतिशत दूध उत्पादन के साथ देश में शीर्ष स्थान पर है, यानी कि पहले स्थान पर, पहले स्थान पर है। 21 से 23 मार्च तक जी ट्वेंटी के सस्टेनेबल फाइनेंस वर्किंग ग्रुप की दूसरी बैठक का आयोजन जो है वो राजस्थान के उदयपुर जिले में हुआ था। कहाँ हुआ था? उदयपुर जिले के अंदर हुआ था G twenty sustainable finance working group.
फिर आता है राइट टू हेल्थ विधेयक पारित करने वाला राजस्थान देश का कौन सा राज्य है? राइट टू हेल्थ बिल पारित करने वाला देश का प्रथम या पहला राज्य जो है वो अपना राजस्थान है। और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, स्टार लगा लेना, यानी कि फाइव स्टार अगर हम देखें तो इस क्वेश्चन को दी जाएगी और ये क्वेश्चन आने की 101 परसेंट संभावना है। राधा निवास क्रिकेट क्लब की ओर से वर्ष 2023 के लिए प्रदेश की सर्वश्रेष्ठ सीनियर और जूनियर महिला क्रिकेटर का अवार्ड किसे दिया जाएगा? अगर हम देखें सीनियर वर्ग की अगर हम बात करें, किसकी सीनियर वर्ग की बात करें तो सीनियर वर्ग में है सुमन मीना, सीनियर वर्ग में सुमन मीना। और जूनियर वर्ग की बात करें तो सिद्धि शर्मा, क्या नाम आएगा? सिद्धि शर्मा नाम आएगा। तो सिद्धि शर्मा को जूनियर महिला क्रिकेटर का अवार्ड और सीनियर वर्ग की बात करें तो किसका नाम आएगा? सुमन मीना का नाम आएगा। फिर है प्रतिवर्ष 21 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? 21 मार्च को अगर हम देखें तो प्रतिवर्ष अंतरराष्ट्रीय नस्लीय भेदभाव उन्मूलन वर्ष, भेदभाव उन्मूलन दिवस जो है वो मनाया जाता है या मनाया गया। तो प्रतिवर्ष अंतरराष्ट्रीय नस्लीय भेदभाव उन्मूलन दिवस का मनाया जाता है, 21 मार्च को मनाया जाता है। 21 मार्च को कौन सा दिवस मनाया गया? अंतरराष्ट्रीय नस्लीय भेदभाव उन्मूलन दिवस। ध्यान रख लेना, जनवरी 2023 का करंट कंप्लीट हो चुका है, फरवरी 2023 हमने कंप्लीट कर लिया, आज हम करने जा रहे हैं मार्च 2023 का। इसी तरीके से हम जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून तक का करंट अफेयर जो है वो तो करेंगे वन लाइनर के रूप में, और जुलाई से अपनी कंटिन्यू यानी कि डेली रूटीन में क्लासें जो है वो आपकी स्टार्ट हो जाएगी डे बाई डे, यानी प्रतिदिन सात आठ या दस क्वेश्चन जितने बनते हैं वो क्वेश्चन जो है वो आपको इसी चैनल पे संकल्प कोचिंग Sri Ganganagar ऑनलाइन जो है वो आपको रोजाना क्लास मिलेगी। जो पहली बार आए वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। अभी तक जिन्होंने वीडियो को लाइक नहीं किया वो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, ठीक है ना। तो मूल्यांकन करते जाइए। राज्य सरकार द्वारा ई गवर्नेंस के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने हेतु वर्ष 2021-22 के लिए कितने लोगों का चयन किया गया? वर्ष 2021-22 के लिए अगर हम देखें तो चौरानवे व्यक्तियों का चयन जो है वो किया गया। फिर आता है विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जल दिवस जो है वो मनाया जाता है 22 मार्च को। और अगर यही क्वेश्चन आ जाता राष्ट्रीय जल दिवस, तो 14 अप्रैल को। तो हमारा राइट आंसर क्या रहता? 14 अप्रैल रहता। तो राजीव गांधी जल संचय योजना, राजीव गांधी जल संचय योजना ये पहले से संचालित है, ठीक है, 20 अगस्त 2019 से। लेकिन अब पूछा गया है कि द्वितीय चरण का शुभारंभ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से बनता है कि द्वितीय चरण का शुभारंभ जो है वो कब हुआ था? तो इसका शुभारंभ हुआ था 22 मार्च 2023 को। 22 मार्च 2023 को राजीव गांधी जल संचय योजना के द्वितीय चरण का क्या किया गया? शुभारंभ किया गया। उदयपुर के किस डिस्कस थ्रो खिलाड़ी ने पुणे में आयोजित 21वीं राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप की एफ थर्टी सेवन प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता? तो पहली बार के खिलाड़ी किस जिले का? उदयपुर का है। किस खेल से संबंधित है? डिस्कस थ्रो से है। पुणे में आयोजित हुई राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स, पैरा शब्द आए समझ लेना क्या है, दिव्यांग है। तो ऋषि राज राठौड़, क्या नाम रहेगा? ऋषि राज राठौड़ जो है वो हमारा राइट आंसर रहेगा। फिर आता है 23 मार्च 2023 को राजस्थान के शिक्षा मंत्री जाहिदा खान ने किस शहर में early childhood care and education in India पर दो दिवसीय कार्यशाला का उद्घाटन किया? तो 23 मार्च 2023 को हमारे राजस्थान के जयपुर में, कहा? जयपुर के अंदर इस कार्यशाला का उद्घाटन किया गया। फिर आता है 24 मार्च 2023 को राजस्थान साहित्य अकादमी उदयपुर के द्वारा वर्ष 2022-23 के वार्षिक पुरस्कारों की घोषणा की गई। तो वार्षिक पुरस्कारों में किन किन को कौन सा पुरस्कार मिला, ठीक है। अब ध्यान देना ना, अब की बार जैसे मान लो उदाहरण स्वरूप रिट मेंस का पेपर हुआ, उसमें राजस्थानी भाषा के कुछ क्वेश्चन दिए थे, राजस्थानी भाषा के कुछ क्वेश्चन दे दिए, या उन्होंने क्या किया कोई पुस्तक या अगर हम देखें कोई कविता संग्रह या कहानी संग्रह इस प्रकार से, तो ऐसे क्वेश्चन जो है वो आगे भी आने की संभावना रहेगी। तो मीरा पुरस्कार रति सक्सेना को मिला। कविता पुस्तक कौन सी है? हंसी एक प्रार्थना। तो हंसी एक प्रार्थना क्या है? कविता पुस्तक है, किसके द्वारा लिखित है? रति सक्सेना। जनार्दन राय सम्मान पुरस्कार अजमेर निवासी डॉक्टर चंद्र प्रकाश देवल जी को मिला। रागे राघव पुरस्कार बांसवाड़ा जिले के भरत चंद्र शर्मा जी को मिला। उपन्यास क्या नाम है? पीर पर्वत सी। तो पीर पर्वत सी उपन्यास जो है वो किसका है? भरत चंद्र शर्मा का है। फिर है कविता संग्रह मुझमें मीठा तू है। मुझमें मीठा तू है किसके? माया मर्ग जी के द्वारा। कहाँ के? जयपुर के निवासी। कौन सा पुरस्कार? सुधिंदर पुरस्कार। देवीलाल सामर पुरस्कार किसे मिला? जयपुर निवासी अजय अनुरागी। यानी कि रॉन्ग नंबर जो है वो किसके द्वारा लिखा गया है? अजय अनुरागी जी के द्वारा। देवराज उपाध्याय पुरस्कार भरतपुर निवासी राजा राम बादू को, राजा राम राजराम बादू को मिला है। ठीक है, तो इनकी आलोचना कृति कौन सी है? कविता के आयाम। कविता के आयाम किसके है? राजाराम बादू के है। कन्हैयालाल सहल पुरस्कार किसे मिला? यश गोयल को। कृति कौन सी है? नामुमकिन नेता।
नामुमकिन नेता जो है वो किसकी है? यश गोयल जी की है। और अगर पीछे शंभू दयाल सक्सेना पुरस्कार कांकरोली निवासी कुसुम अग्रवाल, एकांकी पुरस्कार हम सब एक हैं। सुमनेश जोशी पुरस्कार उदयपुर निवासी तराना प्रवीण कहानी संग्रह क्या है? 108। तो 108 जो है वो किसके द्वारा लिखित है? तराना परवीन के द्वारा लिखित है। फिर आता है प्रतिवर्ष 23 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो विश्व मौसम विज्ञान दिवस। विश्व मौसम विज्ञान दिवस अगर पूछे कब मनाया जाता है तो ये मनाया जाता है 23 मार्च। फिर अगर हम देखें आगे क्वेश्चन आता है हमारा 24 से 26 मार्च मेवाड़ महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? मेवाड़ महोत्सव का आयोजन, तो अगर हम देखें 24 से 26 मार्च तक मेवाड़ महोत्सव का आयोजन जो है वो उदयपुर में किया गया। अब ध्यान दे लेना, मेवाड़ महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? उदयपुर में किया गया था। विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 24 मार्च को। कब मनाया जाता है? 24 मार्च को मनाया जाता है। 25 से 27 मार्च 2023 तक राजस्थान साहित्य उत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया था जोधपुर में। कहाँ किया गया था? जोधपुर में किया गया था। तो राजस्थान साहित्य उत्सव का आयोजन जो है वो मार्च 2023 में कहाँ किया गया? जनाना बाग, उमेद भवन, उमेद उद्यान जो है वो कहाँ है? जोधपुर में। राजसमंद जिले के राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय नाथ द्वारा का नाम किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर होगा? यानी कि बदलकर किसके नाम पर रख दिया गया है? तो बदलकर रख दिया गया है स्वर्गीय नरेंद्र पाल चौधरी। नरेंद्र पाल चौधरी। तो इसका मतलब है नरेंद्र पाल चौधरी के नाम पे राजसमंद जिले के राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय का नाम रखा गया है। फिर आता है चूरू जिले के राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय फोगा थरतरी का नाम किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर होगा? यानी कि विद्यालय का नाम बदल दिया गया है और ये किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर रखा गया है? तो गोपाल सिंह राजवी, स्वर्गीय गोपाल सिंह राजवी, गोपाल सिंह राजवी के नाम पर इसका क्या रखा गया है? नाम रखा गया है। राज्य के शांति और अहिंसा विभाग का दो दिवसीय राष्ट्रीय खादी एवं ग्रामोद्योग सम्मेलन का आयोजन किस जिले में हुआ? किस विभाग के द्वारा? शांति और अहिंसा विभाग के द्वारा। तो हमारे राजस्थान के बीकानेर जिले में, किस जिले में? बीकानेर जिले के अंदर जो है वो इसका आयोजन किया गया।
फिर आता है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने किन दो स्थानों पर केटल फ़ीड प्लांट की स्थापना करने की मंजूरी प्रदान की है? एक तो आएगा आपका उदयपुर, उदयपुर और दूसरा आएगा राजसमंद, और राजसमंद में देखें तो आएगा आपका नाथद्वारा। राजसमंद के नाथद्वारा और उदयपुर में केटल फ़ीड प्लांट की स्थापना करने की मंजूरी जो है वो प्रदान की गई। फिर आता है मैसूर जू से एक्सचेंज कार्यक्रम के तहत राजस्थान के किस बायोलॉजिकल पार्क में भेड़िए लाना प्रस्तावित है? तो मैसूर जू से अगर हम देखें राजस्थान का आ जाता है आपका नाहरगढ़। कौन सा? नाहरगढ़ जैविक उद्यान। और नाहरगढ़ जैविक उद्यान अगर पूछे कहाँ है तो ये है जयपुर के अंदर। कहाँ है? जयपुर के अंदर है। फिर आता है 26 मार्च 2023 को बीकानेर के डागा पैलेस में राज्य शांति एवं अहिंसा विभाग के दो दिवसीय राष्ट्रीय स्तरीय खादी एवं ग्रामोद्योग सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? खादी एवं ग्रामोद्योग सम्मेलन का उद्घाटन जो है वो गोविंद राम जी मेघवाल जी के द्वारा किया गया। गोविंद राम मेघवाल जी के द्वारा इसका किया गया उद्घाटन। फिर राज्य सरकार ने राजकीय महाविद्यालय नगर, नगर कहाँ है? भरतपुर का नामकरण किसके नाम पर कर दिया गया है? तो शहीद जीत राम, शहीद जीत राम राजकीय महाविद्यालय नगर भरतपुर। तो शहीद जीतराम के नाम से अगर हम देखें तो राजकीय महाविद्यालय नगर का जो है वो नाम रखा गया है। फिर आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देश के कुल ऊन के 45.91% उत्पादन के साथ राजस्थान देश में कौन से स्थान पर है? तो राजस्थान में अगर हम देखें तो कुल ऊन उत्पादन जो कितने प्रतिशत होता है? 45.91% होता है, और इसी के साथ राजस्थान जो है वो प्रथम स्थान पर है। कौन से स्थान पर है? प्रथम स्थान पर है। फिर आता है 27 से 29 मार्च 2023 बीकानेर में आयोजित किसान मेले की थीम क्या रखी गई थी? तो इसका मतलब है कि मार्च 2023 में किसान मेले का आयोजन कहाँ हुआ था? किसान मेले का आयोजन हुआ था बीकानेर में, और बीकानेर में हुए इस किसान मेले की थीम रखी गई थी पोषक अनाज, पोषक अनाज समृद्ध किसान, समृद्ध किसान जो है वो इसकी क्या रखी गई थी? थीम रखी गई थी। फिर आता है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने प्रतापगढ़ जिले में पीपलखूट हाई लेवल कैनाल के निर्माण के लिए पीपलखूट हाई लेवल कैनाल का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? प्रतापगढ़ जिले में। और इसी के अकॉर्डिंग कितने रुपए के वित्तीय प्रस्ताव का अनुमोदन जारी किया है? तो राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने 2000 करोड़ रुपए का, कितना? 2000 करोड़ रुपए का क्या रखा है? अनुमोदन यानी कि प्रस्ताव रखा है।
मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने किस जिले में सूचना आयोग के बेंच स्थापित करने की मंजूरी प्रदान की है? सूचना आयोग के बेंच स्थापित करने की मंजूरी राजस्थान सरकार ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने राजस्थान के जोधपुर जिले में की है। राजस्थान के जोधपुर जिले के अंदर किस जिला प्रशासन द्वारा शुरू किए गए नवाचार से शहर को क्लीन, ग्रीन और मिनी पिंक सिटी बना दिया गया है? किस जिला प्रशासन के द्वारा? तो राजस्थान के सवाई माधोपुर जिला प्रशासन द्वारा। किस जिला प्रशासन द्वारा? सवाई माधोपुर जिला प्रशासन द्वारा शुरू किया गया एक नवाचार जिसके तहत क्लीन, ग्रीन और मिनी पिंक सिटी जो है वो बना दिया गया है। सताईस से इकतीस मार्च तक पैंतालीसवीं जूनियर हैंडबॉल राष्ट्रीय प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया गया? तो राष्ट्रीय जूनियर हैंडबॉल जो प्रतियोगिता का आयोजन है वो हमारे राजस्थान में हुआ। राजस्थान में भी किस जिले में हुआ? बांसवाड़ा जिले में हुआ। किस जिले में हुआ? बांसवाड़ा जिले में। Skoch state state of governance report 2022 में राजस्थान राष्ट्रीय स्तर पर पंद्रहवें पायदान से कौन से स्थान पर पहुंच चुका है? Skoch state of governance report 2022 में राजस्थान जो है वो कौन से स्थान पर आ चुका है? तीसरे स्थान पर आ चुका है। फिर आता है राजीविका के सहयोग से किस जिले में राजस्थान की पहली महिलाओं द्वारा संचालित पोल्ट्री हैचरी स्थापित की गई है? तो राजस्थान के अंदर राजीविका के सहयोग से पहली बार महिलाओं द्वारा संचालित पोल्ट्री हैचरी जो है वो स्थापित की गई हैचरी और इसकी स्थापना जो है वो हमारे राजस्थान के डूंगरपुर जिले में की गई। किस जिले में की गई है? डूंगरपुर जिले के अंदर की गई है। सौर ऊर्जा से संचालित प्रदेश की पहली सैनिटरी नैपकिन बनाने की मशीन का उद्घाटन 16 मार्च 2023 को कहां किया गया? तो प्रदेश की पहली सैनिटरी नैपकिन बनाने की मशीन जो है ये सौर ऊर्जा से संचालित और इसका संचालन जो है वो कहाँ किया गया? डूंगरपुर से किया गया। राजस्थानी भाषा एवं साहित्य संस्कृति अकादमी बीकानेर द्वारा साहित्यकारों को कुछ पुरस्कार दिए गए। उन पुरस्कारों में देखें तो राजस्थानी शब्दावलियों से जुड़े हुए जो अगर हम देखें तो ये पुरस्कार आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे अगर हम देखें पीड़ आड़ी पाड़ बंद है, किसकी पुस्तक है? अगर हम देखें तो मधु आचार्य आशावादी, कहाँ के? बीकानेर के। पुरस्कार कौन सा है? सूर्यमन मिशन शिखर पुरस्कार। गणेशी लाल व्यास उस्ताद पद पुरस्कार ओम नागर बारह जिले को, और उनकी पुस्तक बापू एक कवि चितार। आलोचना रे आबे सोलह कलावा, ये देखे तो किसके द्वारा लिखित है? कमल रंगा, जो कहाँ के हैं? बीकानेर के हैं।
भरखमा पुस्तक डॉक्टर जितेंद्र कुमार सोनी जो अलवर के हैं, उनको मुरलीधर व्यास राजस्थानी कथा साहित्य पुरस्कार। झोंकड़ी खावतो भगत बाजूराम बिजारणिया, अचपरी बाता मोहनपुरी भीलवाड़ा और टाबरारी दुनिया किरण बादल रायसिया नगर यानी कि Sri Ganganagar की, इनको ये पुरस्कार जो है वो दिया गया। ये आप वैसे पढ़ लेना, ज्यादा पुरस्कार पढ़ने नहीं, लेकिन रचना जो है ये आप ध्यान रखना। प्रेम जी प्रेम राजस्थानी युवा लेखन पुरस्कार देवीलाल मैया लूणकरणसर बीकानेर। लेकिन अंतस रो ओल्म ये किसके द्वारा है? देवीलाल मैया जी के द्वारा। नाहर सिरखी नारियां डॉक्टर कृष्णा आचार्य। और अगर हम देखें राजस्थानी राजस्थानी पत्रिका श्री डूंगरपुर संपादक जो है वो श्याम है, ठीक। अब आती है आपकी 30 मार्च 2023 को राजस्थान ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो राजस्थान स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन आएगा कि राजस्थान स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? 30 मार्च को मनाया जाता है। राजस्थान के अंदर अगर राजस्थान की अगर हम बात करें तो ये चौहत्तरवां मनाया गया। राजस्थान दिवस जो है वो 30 मार्च राजस्थान स्थापना दिवस, ठीक है, वो अलग है। चौप जयपुर, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो 30 मार्च को राजस्थान ने अपना जो दिवस मनाया है, ठीक है, जो दिवस मनाया वो चौहत्तरवां मनाया चौप जयपुर में। ये पूरी दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है और ये किसके नाम पे रखा जाएगा? तो अनिल अग्रवाल के नाम पे इसका नाम है रखा जाएगा। तो अगर हम देखें भारत का दूसरा, भारत का दूसरा और दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम अगर पूछे, क्रिकेट स्टेडियम अगर पूछे तो कहां बन रहा है? चोप गांव। चोप गांव कहां है? जयपुर के अंदर। भारत का सबसे बड़ा मोटेरा यानी नरेंद्र मोदी स्टेडियम। फिर अगर हम देखें तो क्वेश्चन आता है आपका, लखनऊ उत्तर प्रदेश में आयोजित राष्ट्रीय पैरा बैडमिंटन प्रतियोगिता में राजस्थान के किस खिलाड़ी ने कांस्य पदक जीता? राष्ट्रीय पैरा बैडमिंटन प्रतियोगिता में राजस्थान का एक खिलाड़ी जिसका नाम है सुरेंद्र कांकोलिया। क्या नाम है? सुरेंद्र कांकोलिया। और सुरेंद्र कांकोलिया जी ने अगर हम देखें तो कौन सा पुरस्कार जीता? कांस्य पदक जीता। फिर आता है बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने चिल्ड्रंस चैंपियनशिप अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया? तो कृति भारती, कृति आरती को सम्मानित किया गया। और कृति आरती जो है वो हमारे राजस्थान के जोधपुर जिले की निवासी है।
आईएसएफ की तीसरी बटालियन का सर्जन कहाँ किया जाना प्रस्तावित है? तीन बटालियन है, एक तो आएगी आपकी कोटपुतली, कोटपुतली, कोटपुतली अगर देखें तो कहाँ है? जयपुर जिले के अंदर है। और दूसरा है आपका बालोतरा, बालोतरा कहाँ है? बाड़मेर के अंदर है, बालोतरा बाड़मेर के अंदर है। और तीसरी आ जाएगी आपके सीकर जिले के अंदर। फिर है 19 से 21 मार्च तक नेशनल लेवल योगासन प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया गया? तो नेशनल लेवल योगासन प्रतियोगिता का आयोजन जो है वो हमारे राजस्थान में किया गया और राजस्थान में भी कहाँ किया गया? जोधपुर जिले के अंदर किया गया। राज्य के किस प्रगतिशील किसान को राज्य स्तरीय पशुपालक पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? तो हमारा राइट आंसर रहेगा सुरेंद्र अवाना, जिनको पहले भी अवार्ड जो है वो मिल चुका है। फिर आता है 22 मार्च को पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग द्वारा राज्य में कितने वेटलैंड्स चिन्हित कर अधिसूचना जारी की? तो 22 मार्च को राजस्थान सरकार के द्वारा अगर हम देखें तो कितने वेटलैंड्स? चौवालीस। राजस्थान के कितने जिलों को टीबी उन्मूलन के लिए sub national certification of TB elimination award 2022 से सम्मानित किया गया? तो हमारा राइट आंसर जो वो क्या रहेगा? आठ रहेगा। आज की क्लास का last question, Skoch state of governance report 2022 के अनुसार राजस्थान देश में कौन से स्थान पर है? तो तीसरे स्थान पर है। कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पर है। तो अब ध्यान देने वाली बात यह है कि जनवरी, फरवरी और मार्च 2023 ये तो क्या हो चुके हैं कंप्लीट। और अब हम करेंगे अप्रैल 2023 का करंट जीके और ये करेंगे अपने कल। ठीक है, तो आपको ये क्लास कैसी लगी? ठीक है, तो मेन कमेंट बॉक्स के अंदर अपने सुझाव अगर हैं तो सुझाव भी दीजिए। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट है या कोई बात समझ में नहीं आई है तो भी आप बेझिझक पूछ सकते हो। ठीक है ना। और अगर आपका कोई भी साथी सहपाठी first grade, second grade, RS, SI की तैयारी कर रहा है तो उसके नए बैच जो है वो प्रारंभ हो चुके हैं। ठीक है ना। तो 13 जून 2023 से नए बैच जो है वो प्रारंभ। और अगर आपका कोई साथी सहपाठी अभी तक नहीं जुड़ा है तो उन्हें जरूर बताएं, बहुत जल्द आरएस और एसआई की फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की भर्ती आने वाली है। रीट प्री।
और मेंस की भी अगर कोई तैयारी करना चाहता है तो उसके भी बैच स्टार्ट हो चुके हैं। एसएससी, बैंक और अगर आपका कोई साथी सहपाठी आर्मी, सीआरपीएफ, बीएसएफ इनकी भी तैयारी करने चाह रहा है तो फिजिकल के साथ संकल्प गुरुकुल जो है उसमें भी नए बैच जो है वो प्रारंभ होने जा रहे हैं। तो जुड़िए एक बेहतरीन टीम के साथ। नमस्कार, सुप्रभात।